नमस्कार सभी को एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पे। जैसा कि आपका बहुत ही बढ़िया और प्यारा आपका सेशन चल रहा है, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से हम इसको कवर कर रहे हैं, यानी कुछ ही रहे हैं, दो तीन लेक्चर और रहेंगे लगभग, तो उसके अंदर सारे हो जाएंगे। आज तीन चैप्टर है जिसके निम्मी के क्वेश्चन है एज it is. आपको कल जो पेपर करवाया था उसमें सात से आठ क्वेश्चन यहाँ से भी डेटो आपके बताऊंगा मैं कौन कौन सा रिपीट हुआ था। हर पेपर में रिपीट होते हैं, हर पेपर के अंदर, चाहे कोई पेपर हो। अगर नहीं कहते ये क्वेश्चन नहीं आते तो भाई और क्या पहाड़ खोद के लेके आएंगे कि क्वेश्चन, तो क्वेश्चन जितने आते हैं उतने इतने क्वेश्चन पढ़ा दिया आपको, उसके बाद भी नहीं आते ना तो फिर तो राम भरोसे है सिस्टम भैया, फिर तो ऊपर वाला जाने, ठीक है, मन की बात। तो, तो सिस्टम इतना बढ़िया तरीके से आप जरूर पढ़ें इन क्वेश्चनों को, मैं कहता हूं आप जरूर पढ़ें, कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप जरूर पढ़ें। सभी को नमस्कार, प्यारी सी राम राम सुबह की, और स्टार्ट करेंगे आज का सेशन, ठीक है। इतने में देख लेता हूं कौन कौन पधारे हैं हमारे प्रिय शिष्य इंजीनियर लाइफ। चाय के साथ स्टार्ट करेंगे, बढ़िया चुस्ती आएगी, है ना। हरेंद्र राम राम, विक्की, मुकेश, अनिल, अनिल बेदी, हरेंद्र, कुलदीप, सुखविंदर, दर्शन दीजिए आ गए भाई। रोहित कुमार इंजीनियर लाइफ, दीपक यादव, अरविंद, परविंदर, गौरव, आप स्टार्ट हो गई जी सर, सारा कुछ हो जाएगा, दिक्कत मत करो गौरव, सब कुछ हो जाएगा, धीरे धीरे हो रहा है सब कुछ, लाइन पे आ रही है, पटरी पे आ गई गाड़ी, अब तो थ्रोटल दबाना है। ज्योति, अरविंद, रोहित, दीपू, माँ का लाडला, आस दिमान, लगभग नए बच्चे हैं आज तो। योगेश कुमार, सोनू जी के क्वेश्चन सीरीज, पुराने कहाँ गए? फतेहाबाद से, भूमि से राम राम भाई योगेश कुमार, सोनू, हाय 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 भाई सोनू से, ठीक है। आ जाओ सारे भाई, एक बार कमेंट बॉक्स में आ जाओ, अपने होने का परिचय दीजिए भी हम यहाँ पे हैं। जॉब अपडेट प्रियंका, राम राम सभी को। मुकेश कुमार, विक्कू दैया, राम राम भाई, सारे आ जाइए और लाइक कर दीजिए वीडियो को। प्रणाम भाई रमन, हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, बहुत प्यारा मतलब भजन है, प्रणाम। हम पुराने हैं धीमान भाई, कौन नहीं जानता आपको, वीडियो देखने वाले भी जानने लग गए होंगे ना। रोहित कुमार, बिहार HPHCL के लिए कोर्स लेके आए हैं, जरूर कोशिश करेंगे भाई। अजीत बोरान राम राम, गौरव ठीक है। मास्टर जी आज अप्रेंटिस वाला के बता दो एक बार। अब मैं अप्रेंटिस का कोई सौदा नहीं है भाई, क्या बता दें। देखो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लाइक कर दो वीडियो को, बस ये काम आप पहले ही कर दिया करो, आपको कहने की जरूरत नहीं पड़े रोज रोज, है ना। एल एम एस ए टेक्नीशियन, ठीक है, एल एम के लिए ताज़ा ताज़ा भर्ती आपको पता ही है, UPPCL ALP technician की आने वाली है, तो उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तीन चैप्टर एक साथ में निपटा डालेंगे, केवल पढ़ने वाले यानी रिपीटेड क्वेश्चन जो बार बार रिपीट होते हैं वो यहाँ से रिपीट होते हैं। आज देखते हैं कहाँ से होते हैं। पहला क्वेश्चन और बढ़िया क्वेश्चन है, इसका आंसर तो दे पाया तो ये मान लो तैयारी अच्छी है। पहला और रिपीटेड क्वेश्चन है। राम राम भाई, क्या बात है, लाइक वाइक नहीं बढ़ रहे, शर्म आने लग गई क्या आजकल आपको? प्रणाम आपके चरणों में। राम राम भाई अनिल सोनी, चिन्नू, सूरज बान, रोहित कुमार, ठीक है। सेशन अपना बढ़िया चल रहा है, सारी क्लासें आपने देख ली, उम्मीद करता हूँ नहीं नहीं देखी तो देख लो, ठीक है ना, बहुत फायदा होने वाला है। बत्तीस एम्पियर रेटेड केबल की धारा वहन क्षमता क्या होगी यदि वह पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज से सुरक्षित किया जाए? पुनः तार बांधने योग्य से यानी रिवाइबल फ्यूज जो होता है अपना किटकेट फ्यूज के द्वारा क्या किया जाए, इसे दोबारा संशोधित किया जाए। तो बत्तीस एम्पियर रेटेड केबल है कोई, यानी रेटेड केबल केबल जो है बत्तीस एम्पियर की है, यानी उसमें बत्तीस एम्पियर धारा मतलब नॉर्मल बह सकती है। रेट उसका अंदर, रेट का मतलब क्या होता है, निर्धारित है, निर्धारित एम्पियर की, अभी बत्तीस एम्पियर से ज्यादा इसको प्रयोग ना करें, करोगे तो यह जल सकती है, ठीक है। तो उसके लिए दो आपके होते हैं, एक तो रेटेड केबल, तो इसके एक फार्मूला लगता है आपका, ठीक है ना, बत्तीस, आगे बताऊंगा इसका डिटेल में, जीरो पॉइंट एट वन, ठीक है ना, तो इससे निकल जाता है। अगर वो ओवर रेटेड कह दे, ठीक है, तब आपका एक आंसर आ जाता है बत्तीस गुणा में एक पॉइंट दो तीन। ये दोनों आंसर क्वेश्चन सेम के सेम आगे आए भी गए हैं, क्वेश्चन पूछा गया उसका आंसर ये ये दिया गया है, ठीक है। तो आठ दूनी सोलह और आठ तिया चौबीस और चौबीस एक है पच्चीस, तो पच्चीस पॉइंट कुछ हो जाएगा, यानी लगभग आंसर क्या आएगा हमारा, छब्बीस एम्पियर आंसर आएगा। कितना आएगा, छब्बीस एम्पियर आंसर आएगा। सी जिसका भी इंजीनियर लाइफ रेंदर सब सही है, छब्बीस आएगा। ये पूछता तो कितना आ जाता, ठीक है, ये पूछता तो कितना आ जाता बताइए। तो बत्तीस दूनी चौसठ और बत्तीस और छह अड़तीस, बत्तीस दूनी चौ अड़तीस, ठीक है ना, तो लगभग कितना आ जाता, अड़तीस पॉइंट ये आ जाता, ठीक है, उनतालीस आंसर हो जाता। फिर इसका क्या हो जाता, उनतालीस।
बता देंगे, सारा बता देंगे धीरे धीरे। बिहार एलम का कोर्स लेके जरूर लेके आएंगे भाई। बाकी आप जितना भी आपको जो आपकी प्लेलिस्ट में करवाया गया है वो बहुत बढ़िया तरीके से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्लेलिस्ट जाके देख सकते हो। वहाँ पे थ्योरी कोर्स लेने की मतलब जल्दी रहती है, ठीक है। नाम बिहार एलम रख देंगे, एलपी टेक्नीशियन UPPCL रख देंगे तो Electrician की थ्योरी वही है, ठीक है ना। अलग अलग नाम से अलग अलग नाम से बेचना, एक ही कोर्स को निकाल के अलग अलग नाम से बेचना, एक वही तो सिस्टम बन गया है, ठीक है। तो जरूरत नहीं है, उसी कोर्स के ऊपर बिहार लिख के अलग सा कोर्स उसी वीडियो डाल देंगे तो हो जाएगा, ऐसा नहीं है भाई, ठीक है। एक चीज पढ़ा रखी है वो बहुत मस्त है कि तार का आकार मापने के लिए परास क्या होती है, तो एस डब्ल्यू जी की बताइए। एस डब्ल्यू जी इसके फुल फॉर्म क्या होती है? स्टैंडर्ड वायर गेज। क्या होती है? स्टैंडर्ड वायर गेज। ये जीरो से लेकर कितनी होती है? छत्तीस तक होती है। जीरो सबसे बड़ा व्यास होता है, सबसे बड़ा व्यास होता है, ठीक है ना। और सबसे छोटा व्यास किसका होता है? छत्तीस का होता है। सबसे छोटा व्यास किसका होता है? इसमें खांचे बने होते हैं, एक प्रकार की चक्री सी होती है जिसके अंदर खांचे बने होते हैं। तो इसका प्रयोग किया जाता है तार का या केबल का व्यास मापने के लिए, इसका मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो सबसे बड़ा व्यास किसका होगा इसका? तो आपसे कई बार यह भी पूछ लिया जाता है भी जीरो अगर लिखा हुआ है, ठीक है ना, एस डब्ल्यू जी और नंबर दे दे तो सबसे ज्यादा चालकता किसकी होगी? तो इसकी होगी। चालकता का उल्टा प्रतिरोध, सबसे कम प्रतिरोध किसका होगा? तो इसका आंसर ये हो जाता है, ठीक है। सबसे कम चालकता किसकी होती है? तो सबसे कम चालकता इसकी होती है, और सबसे ज्यादा व्यास इसका होता है, सबसे ज्यादा प्रतिरोध होता है श्रेणी में छत्तीस से लेकर, ठीक है। स्टैंडर्ड वायर या जीरो से छत्तीस, एस डब्ल्यू जी गोलाकार होती है, हाँ गोलाकार होती है, वृत्ताकार गोलाकार कहते, वृत्ताकार कहते। और एक इसी का और आता है ए डब्ल्यू जी, वो तो जीरो से छत्तीस है, अमेरिकन स्टैंडर्ड वायर गेज, ठीक है, अमेरिकन वायर गेज, ये स्टैंडर्ड वायर गेज है, तो जीरो से लेकर छत्तीस, डी ऑप्शन है जो सही है, ठीक है। किसकी बनी होती है ये, ये आंसर आप कमेंट में बताइए। बाकी मेजरमेंट वाला चैप्टर है, बहुत बढ़िया है, उसके अंदर करवाएंगे सारी चीजें आपको। जॉइंट का स्टैंडर्ड वायर के जीरो छत्तीस गोलाकार होती है, केबल का व्यास मापने के लिए होता है। अरे बहुत इंटेलिजेंट हो गए हो भैया, ठीक है ना। तार का व्यास कह दे, केबल का व्यास कह दे, ठीक है। वैसे तार केबल में फर्क तो होता है। अमेरिकन जीरो से छत्तीस, ठीक है। B B B B B B B B, नहीं ये एक मिनट छोड़ दो आप, है ना। <laughs> बोलो जी कल किस, कल का पेपर देखा किसने?
ये सेम का सेम नहीं है तो बताओ, ऑप्शन सेम के सेम तो नहीं है तो बताओ। यानी कल का पेपर आपने देखा होगा, अगर आपने करवाया नहीं देखा तो देख लेना, सेम का सेम आंसर ऐसे दिया हुआ है, कॉपी पेस्ट किया हुआ है, स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। ये कुछ जॉइंट है, मैं आपको समझा देता हूँ थोड़ा सा, अगर आप कोशिश करने करो तो दो चार तो जरूर याद रह ही जाएंगे, ठीक है, दो चार तो जरूर याद रह जाएंगे। दिखाई दे रहा है सही से? ठीक है, ये देखो, ये सीधा का सीधा कुछ नहीं है, एक तार ये लिया, एक तार ये लिया, दोनों टूटे हुए हैं, आप मार देते हो ना जॉइंट ऐसे, जंक्शन बॉक्स के अंदर मिलने वाला जॉइंट है ये, ऐसे करके आगे से जोड़ दिया बस, है ना, मतलब क्या बना दिया कि ऐसे बना दिया, त्रिभुज नुमा आकृति सी बना दी दो तारों की, उसको क्या बोलते हैं, देखो नो नाम अलग है, रेट टेल या पिग टेल बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, रेट टेल या पिग टेल, यानी रेट कह दे यानी पूंछ की तरह, देखो ये तो पूंछ की तरह, यानी दो ये तार लिया और इस तार को और इस दोनों तार को मरोड़ दो आपस में, ठीक है ना, ऐसे ऐसे करके, तो इसे बोलते हैं रेट या मतलब ऊंदरे की पूंछ। <laughs> क्या इसकी पूंछ बोलते हैं, चूहे की पूंछ जैसा होता है। हलवा क्वेश्चन थे सर, कोटी टेप, ठीक है। तो ये इस प्रकार जोड़ने को हम रेट या पिग यानी पूंछ की तरह, पूंछ की तरह होता है। एक तो याद रह जाए, ये तो पक्का याद रह जाएगा। जंक्शन बॉक्स के अंदर आप ऐसा जोड़ लगा देते हैं सिंपल सा नॉर्मली। ये होता है नोटेड टेप, ठीक है ना, ये क्या होता है, नोटेड टेप। यहां पर आपको एक गांठ सी नजर आएगी, ठीक है ना, एक गांठ सी नजर आएगी। सामान्य टेप भी हो, सामान्य टेप भी होता है, उसके अंदर ये गांठ नजर नहीं आती तो वो सामान्य टेप होता है, ये नोटेड टेप हो गया, ठीक है। ये देखो कौन सा है, ये देखो सीधा का सीधा इस प्रकार से ले लिया इसने, वैसे इसको सामान्य टेप भी कह देते हैं, ठीक है, वाई एस लिखा भी कह देते हैं, ये यूज कहाँ होता है मैं नहीं बता रहा, ठीक है। ये देखो प्लेन टेप जॉइंट है ये, ये क्या है, प्लेन टेप, सीधा टेप है, यानी इसके अंदर नोटेड नहीं है, यानी गांठ मारी हुई नहीं है, इसका प्रयोग किया जाता है। थोड़ा सा चित्र देख लोगे काम आ जाएगा, जीवन सफल हो जाएगा। और ये देखो एरियल टेप है, ये क्या है, एरियल टेप है, यानी एक तो नीचे से लेके आए और ये क्या है ऊपर से लेकर ऐसे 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 इसको लपेट दिया, तो इसको बोल देते हैं एरियल टेप, ठीक है। उसको देखो ऊपर से लेके गए, कौन सा टेप है, प्लेन, ठीक है ना, टेप जॉइंट हो गया, सामान्य टेप हो गया, ये एरियल टेप हो गया, इस प्रकार से ए इस प्रकार से कर दिया, थोड़ा थोड़ा ही फर्क है, ठीक है। ये डुप्लेक्स क्रॉस हो, डुप्लेक्स का याद रख लेना, दो वायर इससे जोड़ी गई है, ठीक है ना, और दो वायरों का इसके ऊपर चढ़ाया गया, तो यानी दो, एक वायर इधर से ली, एक वायर इधर से ली, और एक वायर ये जा रही है, तो इसको बीच से काटा और इसको ऐसे चढ़ा दिया, इसको ऐसे चढ़ा दिया, तो इसे डुप्लेक्स कह देते हैं। क्या कह देते हैं, डुप्लेक्स, ठीक है।
टी जॉइंट का प्रयोग अच्छा है, आपकी क्लास के लिए यूट्यूब का प्रीमियर ले लिया है। अरे क्या बात करते हो यार, लव यू नरवाना से भाई साहब। कल आप सेठ भेज रहे थे, आज मैं थोड़ा भेज रहा हूँ। कल आप मेरे को एड भेज रहे थे, मैंने तो कोई एड नहीं भेजी भाई कल। यूट्यूब के नए नए फीचर आते हैं, वो अपने आप जैसे ही लगा देते हैं। अब दोबारा देख लो, आपको समझ में आ गया होगा। देख लो ये जॉइंट चूहे की पूंछ जैसा जॉइंट, ऐसे मैं दो तार को ऐसे लपेट दिया बस ऐसे, ठीक है। ये जॉइंट देख लो भाई, इस का हो गया, ये नोटेड हो गया, ये सीधा प्लेन हो गया, ये क्या हो गया, एरियल टेप हो गया, और ये कौन सा हो गया, ये हो गया T joint, Britannia T joint. आगे पढ़ लेंगे आपका, कोई दिक्कत नहीं है, इसका आंसर आप आराम से दे सकते हो, ठीक है। ये हो जाएगा नोटेड टेप। अगर सीधा होता, देखो इसका आंसर बताता हूँ, ये केबल है और ये ऐसे चढ़ा दिया, सीधा चढ़ा दिया, गांठ नहीं लगाई, ठीक है, इस केबल के बीच में, तो वो एरियल टेप जॉइंट हो गया। डुप्लेक्स वाला फिर बता देता हूं मैं आपको, ये हो गया, एक वायर इधर थी और एक वायर आपके पास इधर है, एक वायर ये रही, ठीक है, ये एक वायर ये रही, क्लियर है। तो आपने क्या किया, इसकी लड़ी बना दी, बोलो जी हाँ, और इसकी ये थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं, तो ये हो गया डुप्लेक्स, ठीक है। Double cross tape joint, double cross भी, ठीक है ना, डबल क्रॉस यानी डबल क्रॉस, ये क्या है, डुप्लेक्स, ये tape double cross tape joint ही है, ठीक है। डुप्लेक्स नाम बहुत खतरनाक वाले हैं इसके, ये तो हो ही जाएगा जी, हो जाएगा आप तो। अब बता दीजिए, अब सारे डिस्कस करेंगे। हाँ, तो, तो बैच की पेमेंट करनी थी, कुछ नहीं, वो अपडेट कर लो आप, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, हो जाएगा। बहुत आपको मैं पीछे की कहानी नहीं बता सकता, इतना बुरा हाल हुआ था, आप सोच नहीं सकते, ठीक है ना। <laughs> कोई काट के चला गया ये मान लो, है ना। पे दोबारा नहीं करना, ऐसा तो कभी नहीं कर सकते आपसे दो बार, हम तो एक बार भी नहीं लेते कई कई बार पैसे, और लिए तो वापस कर देते हैं। इतना पैसा कहाँ लेके जाएंगे भैया। यानी जीआई जो है, यानी गैल्वेनाइज्ड आयरन जो है, उसके लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग फ्लक्स का प्रयोग किया जाता है, सारी फ्लक्स बता दूं, बहुत कम का चल रहा है। सुनीता वत्स आप, Khalid Khan, HCL sir, Soni sir, Sunil sir, Khalid Khan, ठीक है, Rao sir, Rahul electrician D, सभी का डी आ रहा है, चलो कोई ना, डोंट वरी, आप परेशान ना हो, हमें भी बहुत परेशानी हुई है और आपका दुख देख के हमें जितनी तकलीफ होती है ना, आप नहीं समझ पाओगे इसका, ठीक है। और कुछ तो मतलब ऐसी बात कह देते हैं, क्या बात है, दिल शर्मसार हो जाता है भी, ऐसा काम ही क्यों करते हैं आप, काम करना ही बंद करते हैं जैसे, ऐसा तो है ना, क्यों मतलब दुखी होते हैं। देखो आपको मैं सारे बता देता हूँ, रुक जाओ, ठीक है।
एक याद रखना रेजिन, विद्युत कार्य के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। पहली बात तो फ्लक्स जो है उसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, विद्युत कार्य के लिए, ठीक है। एक होता है आपका जिसको हम क्या बोलते हैं, नाम निकल जाता है यार, रेजिन क्या होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, नौसदार। ए जिसका आ रहा है ध्यान करें थोड़ा सा, नौसदार या अमोनिया क्लोराइड। नौसदार को क्या बोल देते हैं, अमोनिया क्लोराइड, ठीक है। एक तो ये हो गया जी। एक विद्युत कार्य के लिए हम प्रयोग करते हैं टेलो। टेलो भी किसके लिए आता है, तो एक बार आ जाए तो आप कर लेना, फ्लक्स ये होता है विद्युत कार्य के लिए, सारी बातें बताई जाएगी आपको, है ना, ठीक है। एक आता है सारा ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आयरा सेवन, ये एल्यूमिनियम के लिए स्पेशल है। क्या है, एल्यूमिनियम के लिए स्पेशल है विद्युत, ठीक है। और एक होता है सुहागा, जो इंपॉर्टेंट आपको बता देता हूं, ये मतलब आभूषण के लिए, जैसे सोना चांदी, इनके लिए प्रयोग होता है। किसके लिए प्रयोग होता है, सोना चांदी, इनके लिए प्रयोग होता है, ठीक है। कमेंट करते जाया करो, मैं पढ़ता रहता हूँ आंखें घुमा के, है ना। जिंक क्लोराइड, ठीक है, ये आपका लगभग किसके लिए, जस्ता, जस्ते के लिए भी प्रयोग होता है, ठीक है। स्टील के लिए प्रयोग होता है, तांबे के लिए प्रयोग होता है, इसके लिए प्रयोग होता है, पढ़ लेना, ठीक है। एक होता है हाइड्रोक्लोरिक यानी एच सी एल, जिसके अंदर दस परसेंट तो ये होता है और नब्बे परसेंट क्या होता है, एच सी एल होता है, और नब्बे परसेंट जो होता है आपका जल होता है, ठीक है। ये किया जाता है आपका जस्ता व लोहा के लिए स्पेशल, जस्ता व लोहा के लिए प्रयोग किया जाता है। अब बताओ कोई दिक्कत आएगी क्या? राधे राधे भाई, सोने पे सुहागा, वाह जी वाह सर, आयरा नहीं आयरा नंबर सेवन। <laughs> दिव्या जी गलती निकालने के लिए आते हो क्या आप यहाँ पे, ठीक है। लो नंबर का मतलब यहाँ समझ ही सकते हो, या ऐसा क्यों ऑप्शन भी आ सकता है आयरा सेवन, आयरा नंबर सेवन, ठीक है, <laughs> एल्यूमिनियम के लिए, ठीक है। एल्यूमिनियम के लिए एक है, उसका नाम होता है केराइट। केराइट और केराइट प्रकार का भी प्रयोग होता है, ठीक है। और एल्यूमिनियम के लिए एक और नाम भूल जाते हैं यार, काइनोल होता है शायद, काइनोल, काइनोल इसका प्रयोग भी होता है, ये भी एल्यूमिनियम के लिए है, ठीक है। अल्कापी, और ये किसके लिए होता है, तो ये सोल्डर होता है, सोल्डर बना होता है इसका एल्यूमिनियम के लिए स्पेशल।
हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब बता दो, अब मेरे को ये बताओ, तो रेजिन विद्युत कार्य के लिए होता है, जस्ता क्लोराइड किसके लिए होता है? देख लो, जस्ता क्लोराइड बताया मैंने, जस्ता, स्टील, तांबा, उनके लिए प्रयोग होता है। तो जस्ता क्लोराइड किसके लिए होता है? तांबा, ठीक है। साल अमोनिया, अमोनिया क्लोराइड जो होता है वो तो इसके लिए प्रयोग होता है, देखो रेजिन वगैरह ये तो ये। हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी जीआई के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl का प्रयोग किया जाता है। सारे रिवीजन करवा देंगे, तीन चैप्टर के क्वेश्चन है, बस आपका साथ बना रहे, आपका सपोर्ट, लाइक, प्यार जो है ना, बस धुआं उठा दो उसका, बाकी तो सिलेक्शन में धुआं आप अपने आप उठा देंगे। शिक्षा मंत्र नाम से है भाई, बता दिया करो यार। गन मेटल के लिए जो होता है। अच्छा बहुत बढ़िया भाई, खालिद खान कह रहा है अभी साल अमोनिया सर गन मेटल के लिए यूज होता है, क्वेश्चन ही नहीं आया आज तक इसका। मात्रा उत्पादन और टिनिंग कार्य हेतु कौन सी सोल्डरिंग विधि का प्रयोग किया जाता है? ठीक है ना, क्वांटिटी द टिनिंग वर्क के लिए किस सोल्डरिंग का प्रयोग किया जाता है बता दीजिए। ठीक है, तो किस सोल्डरिंग का, सबसे पहले तो हमें टिनिंग नेक्स्ट पढ़ के जो क्वांटिटी प्रोडक्शन है यानी उत्पादन करते समय हम जो सोल्डरिंग करते हैं, जैसे आपका डीप सोल्डरिंग होती है, पीसीबी एक इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है PCB, printed circuit breaker, circuit breaker होता है या सर्किट बोर्ड होता है, ठीक है, तो ये होता है। जैसे पीसीबी आपके कंप्यूटर वगैरह में आपने पढ़ी होगी, तो पीसीबी की फुल फॉर्म भी याद कर लेना। पीसीबी और उत्पादन कार्य के लिए जब उत्पादन करते हैं उस समय हमें सोल्डरिंग लगी हुई मिलती है पीसीबी वगैरह की, तो वो होती है डीप सोल्डरिंग। क्या होती है? डीप सोल्डरिंग। इलेक्ट्रॉनिक्स कार्य के लिए इसका ज्यादातर प्रयोग किया जाता है, तो वही सेम उत्पादन आंसर हो जाएगा। ठीक है, ज्वाला के साथ सोल्डरिंग, ठीक है, तो ज्वाला के साथ सोल्डरिंग जो होती है वो किसके लिए? पाइप वगैरह को जोड़ने के लिए हम प्रयोग करते हैं, जहां पर बहुत ज्यादा उष्मा की आवश्यकता हो, ठीक है ना, बहुत ज्यादा उष्मा की आवश्यकता हो। आयरन के लिए हम किसका इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स कार्यों के लिए इसका प्रयोग करते हैं, छोटे कार्यों को या छोटे तारों को जोड़ने के लिए, ठीक है। सोल्डरिंग गन, सोल्डरिंग जो गन है इसका प्रयोग भी हम कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग भी हम सामान्यतः, ठीक है ना, व्यक्तिगत यूज या पर्सनल यूज के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जहां पर थोड़ी सी ज्यादा मात्रा की आवश्यकता हो अलग से।
ठीक है, फाइव का डी नहीं आएगा भाई, डीप सोल्डरिंग आएगा, ठीक है ना, डीप सोल्डरिंग, क्योंकि इसने दिया, देखो टिनिंग तो बात ही अलग हो गई, क्वांटिटी प्रोडक्शन, ठीक है ना, मात्रा उत्पादन बहुत ज्यादा हम सर क्या कर रहे हैं, पीसीबी बना रहे हैं बहुत, जो पहले से आपके रेडियो के अंदर वो सोल्डरिंग तो लगी आती है ना, तो वो सोल्डरिंग किससे की जाती है, डीप सोल्डरिंग से की जाती है, मशीन द्वारा की जाती है। अब देखो हर क्वेश्चन जो है वो आपको कई कंसेप्ट दे के जाएगा और हर चैप्टर के हर कंसेप्ट, तीनों चैप्टर के सारे कंसेप्ट आपको रिवीजन करवा के जाएगा। बस ये लो जी, अब मेरे को ये बता दो, आपने ट्रिक रटी है, बोलो जी हमने रटी है, ये क्या अंडरग्राउंड केबल है, उसका स्ट्रक्चर दिखाया गया है, सिम्बेस, ये रटी है क्या, सिम्बेस। सी का मतलब क्या होता है जी, कंडक्टर होता है, क्या होता है, कंडक्टर होता है। आई का मतलब होता है इंसुलेशन, क्या होता है, इंसुलेशन, इंसुलेटर अलग चीज है। मेटल सीथ, ठीक है। बी का मतलब होता है बेडिंग, ए का मतलब होता है आर्मरिंग, ठीक है, और एस का मतलब होता है सर्विंग, सर्विंग, ठीक है। समझ में आ जाएगा सारी बातें, क्लियर है। Trick for the UG cable the seal बास, सिम्बास, सिलवास, अच्छा ठीक है। तो कंडक्टर क्या होता है, चालक, यानी जो चालक होते हैं इसके बीच में एक कोर दो कोर वाले लगाए जाते हैं, उस पे, उस पे क्या लगा होता है, अचालक पदार्थ यानी इंसुलेशन लगा होता है। सारी की बातें बता देता हूं, कहीं क्वेश्चन आ जाए कभी गलत नहीं होगा जीवन में, ठीक है। मेटल सीट यानी धातु कवच, धातु कवच, ठीक है, किसका बना होता है सारा बताऊं। बेंड, बेडिंग, बेडिंग ही कहते हैं इसको, बेडिंग, ठीक है। आर्मरिंग यानी आर्मरिंग ही कहते हैं इसको, और ये सर्विंग होता है, सर्विंग ही कहलाता है। चालक तो आपका क्या हो सकता है, तांबा या एल्यूमिनियम का बना हो सकता है, ठीक है। और ये, ये किसके लिए होता है, मेन इसके लिए तो सारा कुछ कर रहे हैं, प्रबंध कर रहे हैं ना। अचालक पदार्थ यानी ये पेपर इंसुलेशन हो सकता है जो इन चालकों को ढक के रखता है। धातु कवच ये क्या है, लेड या शीशा का बनाया जाता है, लेड की चादर होती है, यानी मेटल सीट का मतलब लेड की ये चादर ज्यादातर यूज की जाती है। बेडिंग यानी जूट वगैरह का यूज किया जाता है इसके अंदर हम, ठीक है ना, पेपर वगैरह का। आर्मरिंग स्टील या जीआई वायर की जाली होती है एक प्रकार की। सर्वरिंग ये भी जूट वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। देखो अब थोड़ा सा ये देख लो, ये देख लो, देखो तांबा, इसकी सुरक्षा कौन करेगा? करंट बाहर न जाए, अचालक। धातु कवच किसकी सुरक्षा करेगी? अचालक को नमी से बचाएगी, ठीक है। और सुरक्षा, बेडिंग क्या करेगा? लेड चालक को नमी से बचाने का काम करेगा, इसकी सुरक्षा करेगी। आर्मरिंग बेडिंग की सुरक्षा करता है, और आर्मरिंग को वातावरण के परिवर्तन से बचाने का काम कौन करता है? सर्वरिंग करता है, ठीक है ना। तो ये आंसर हो जाएगा। यानी एक दूसरे की क्या कर रहे हैं, ये प्रोटेक्शन कर रहे हैं। चालक की प्रोटेक्शन है, चालक कर रहा है अभी शॉर्ट सर्किट वगैरह ना हो। अचालक के ऊपर धातु कवच लगाया जाता है मैकेनिकल स्ट्रेंथ देने के लिए, तो ये स्किप कर रहा है ताकि इस तक नमी वगैरह ना पहुंचे। बेडिंग धातु की कवच की, क्योंकि लोहा और धातु के बीच में जो है ये आपस में क्रिया ना करे, तो इसकी सुरक्षा कर रहा है। आर्मरिंग क्या कर रहा है? इसको फ्लेक्सिबल बनाने का काम कर रहा है और तार को लचीला बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। सर्वरिंग क्या करता है? आर्मरिंग की जंग वगैरह लगने से या बाहर के पर्यावरण सुरक्षा से बचाव करता है। बेंडिंग फॉर लेथ, ठीक, बेंडिंग के सब देख लो, यहां से शुरू हो जाओ, ये नीचे नीचे, इसकी सुरक्षा कौन करेगा? ये, इसकी सुरक्षा ये, इसकी सुरक्षा ये, इसकी सुरक्षा ये, इसकी सुरक्षा ये, ठीक है। तो ये बनी किससे होती है, याद रख लेना। अब देखो यहां पर दिया हुआ है कौन सा, तो ये क्या है? चालक है। ये क्या है? ठीक है ना, इंसुलेटर है। ये क्या है? बेडिंग है, ठीक है ना। अरे नहीं नहीं, ये क्या है? मेटालिक शीट है। तो ये क्या हो गई? सिम बेस। ये क्या हो गया? बी हो गया। और ये जो पूछ ले आपसे तो आप बताओगे ए हो गया, आर्मरिंग हो गया, और ये पूछ ले तो ये हो गया, ठीक है ना। तो आपका आंसर क्या रहेगा? एक्स की जगह हम क्या लिख देंगे? सीट, लेड सीथ जो होता है, क्या होता है? अरे नहीं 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 नहीं, बेडिंग क्या हो जाएगा? बेडिंग हो जाएगा आपका आंसर। ये देखो कल का क्वेश्चन है, बिल्कुल एज इट इज आपका आया हुआ है, ठीक है ना, कल आया हुआ था ना ये। सिम्बा सोट्रिक है। यूट्यूब इनकम होती है क्या? यूट्यूब की इनकम है भाई आज तक लाइफ टाइम है, बिजली का बिल नहीं भरा जाएगा एक महीने का। एक्स का मतलब क्रॉस लिंक्ड पॉलीएथिलीन, ठीक है ना, क्रॉस कल ही बताया था ये तो, ठीक है, याद कर लेना। क्रॉस, अच्छा cross linked polyethylene, C option हो जाएगा, ये बता दो। अब देखो अभी अभी बताया है और इस क्वेश्चन को दोबारा रिपीट ना करना पड़े। केबल में सर्विंग परत जो होती है, यानी लास्ट वाली परत है जो पर्यावरण से किसकी सुरक्षा करती है? आर्मरिंग की। Protection the cable from the moisture, cable को नमी से बचाना। Protection the cable from the mechanical injury से बचाना। Protection the metallic sheet against the corrosion, ठीक है। प्रोटेक्ट द आर्मरिंग, ये आर्मरिंग की सुरक्षा करती है बस, ठीक है। आर्मरिंग को किससे बचाती है? एटमॉस्फेरिक कंडीशन यानी पर्यावरण से, यानी वातावरण की जो कंडीशन है उसकी सिचुएशन से बचाने का काम करती है, गर्म ठंडा मरा वगैरह वगैरह वगैरह। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी।
बी कौन दे रहा है और सी कौन दे रहा है, ठीक है ना। दोबारा देख लो भैया, ये ऊपर वाला सौदा है, इसकी सुरक्षा करेगा, ये इसकी करेगा, ये इसकी करेगा, ये इसकी करेगा और ये इसकी करेगा। तुम बिन हम रह नहीं पाते तुम। सॉरी की कोई बात नहीं है भैया, क्वेश्चन का आंसर दिया आपका, हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। और फिर कॉन्फिडेंस का, क्योंकि पहली बार मैदान में उतरता है वो जीत के नहीं आता कभी भी, ठीक है ना। भी पहले दिन ही उसकी मतलब झंडी गाड़ के आ जाएगा, ऐसा नहीं होता। करत करत अभ्यास थे वो ही होगा, ठीक है ना। पहलवान बनने के लिए या क्वेश्चन का आंसर देने के लिए प्रैक्टिस हर चीज में, हर फील्ड में जरूरी होती है, ठीक है। लूप टेस्ट में भूमिगत केबल के किस प्रकार के दोष का पता लगाया जाता है, थोड़ा सा मैं समझा देता हूं ताकि आपको सारा कुछ याद हो जाए। भूमिगत केबल के अंदर दोष हो सकता है जी, शॉर्ट सर्किट दोष हो सकता है। क्या हो सकता है? शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो सकता है, बोलो जी हाँ। तो एक क्या हो सकता है? ग्राउंड सर्किट फॉल्ट हो सकता है, बोलो जी हाँ। और एक क्या हो? ओपन सर्किट फॉल्ट हो सकता है, ओपन है सर्किट फॉल्ट हो सकता है। शॉर्ट सर्किट का मतलब दो केबलें आपस में टच हो जाए, दो कोर आपस में टच हो जाए, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ठीक है। ग्राउंड केबल यानी आर्मरिंग वगैरह के अंदर करंट बहने लगे, किसी तरीके से आर्मरिंग वगैरह के संपर्क में क्या आ जाए, आपका केबल आ जाए, इंसुलेशन खराब हो जाए, बेडिंग वगैरह खराब हो जाए। तो ओपन सर्किट क्या होता है, कोई तार खुल जाए, ठीक है। इन टेस्ट को करने के लिए हमारे पास लूप टेस्ट होते हैं। क्या होते हैं? लूप टेस्ट होते हैं। और लूप टेस्ट दो प्रकार के होते हैं, मुर्रे लूप टेस्ट, ठीक है ना, Murray loop test. Murray loop test भी क्या करता है, आपका शॉर्ट सर्किट है वह अर्थिंग या ग्राउंडिंग दोनों का पता लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है ना। तो ये लूप टेस्ट। दूसरा एक होता है वार्ले टेस्ट, वर्ले या वार्ले टेस्ट, ठीक है। ये भी किसका, अंडरग्राउंड केबल में शॉर्ट सर्किट व ग्राउंडिंग का पता लगाने के लिए किया जाता है। दोनों एक ही चीज है, थोड़ा फर्क है। इसमें क्या होता है, मुर्रे लूप टेस्ट में गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है और एक व्हाइट स्टोन, व्हाइट स्टोन ब्रिज बना होता है जिसके बीच में क्या लगा होता है, गैल्वेनोमीटर लगा होता है, ठीक है, ये लगा होता है। तो ये लूप टेस्ट है, कौन सा, मुर्रे लूप टेस्ट है अंडरग्राउंड केबल के लिए। डी डेफिनेटली बी पता नहीं है मेरे को मुझे, ठीक है। अब देख लो, गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, ये जी लगा हुआ है, ठीक है। ये क्या है, पी है, और ये क्या है, क्या हुआ है, यानी आपने पी क्या कहाँ पढ़े हैं, व्हाइट स्टोन ब्रिज के अंदर पढ़े हैं, तो ये पी बेटा क्या हो जाता है, जी हो जाता है। यहाँ पर क्या लगी हुई है, बैटरी लगी हुई है, मान लो ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। और इससे क्या किया गया, एक रजिस्टर डाल के इससे कनेक्ट किया गया इस छड़ को। ये क्या होती है, छड़ होती है, क्या होती है, क्या छड़ होती है।
तो छड़ को इससे कनेक्ट करने का मतलब क्या हुआ? अब ग्राउंड टेस्ट तो यानी दो टेस्ट किए जाते हैं, ग्राउंड होता तो क्या होता, इस छड़ को इसको क्या कर दिया जाता, यहाँ से ऐसे इसको ग्राउंडिंग कर दिया जाता और इस छड़ को भी क्या कर दिया जाता, ग्राउंडिंग कर दिया जाता। तो ये टेस्ट हो जाता ग्राउंडिंग टेस्ट। क्या हो जाता, ग्राउंडिंग टेस्ट। अब इसके अंदर ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट है भी, शॉर्ट सर्किट जानने के लिए गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, अगर शॉर्ट सर्किट होगा तो ये क्या करेगा, डिफ्लेक्ट करना शुरू हो जाएगा ऐसे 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 ऐसे, ठीक है ना। तब हम मानते हैं अभी कौन सा टेस्ट है ये, ठीक है, शॉर्ट सर्किट है। अगर सीधा रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये रजिस्टर आपके दो लगाए पी और क्यू, क्लियर है। बैटरी का यूज किया जाता है तो ये मुर्रे टेस्ट होता है जिसके अंदर हम किसका पता लगाते हैं, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट का। डेफिनेटली बी था वो सही है सारे के सारे। एनएच नए आए हैं भाई, आपने ले रखे हैं इंजीनियर लाइफ, मेरा नंबर दिया हुआ है। तबीयत खराब नहीं है, अच्छा तबीयत ठीक नहीं है, लाइक की संख्या बढ़ा तो समझ में आ जाएगा ना। अब ऐसा टेस्ट आ जाए तो आप क्या कहोगे, ग्राउंडिंग टेस्ट है। अगर वो टेस्ट ऐसा पूछे यानी दोनों को छड़ को और एक एल टू, ये क्या होता है, एक एल टू है और ये लाइन वन है, एल वन है, तो आपको पता चल सकता है शॉर्ट सर्किट है या नहीं, ठीक है। लाइन वन, लाइन वन और लाइन टू है। लाइन से अगर बीच में रजिस्टर कनेक्ट करके एक छड़ के साथ कनेक्ट करके बैटरी के द्वारा इसमें मापा जाता है गैल्वेनोमीटर से, तो ये टेस्ट हो गया आपका वो। और दूसरा अगर टेस्ट ग्राउंडिंग ऐसे ये ना जोड़ा हो, यहाँ से खाली होगा, फिर क्या होगा, ग्राउंडिंग टेस्ट होगा। गलत नहीं होना चाहिए, और एक दो गलत हो जाए तो वो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि आप भी भगवान नहीं है और हम भी भगवान नहीं है, ठीक है, हमसे भी हो सकता है। तबीयत खराब है, अच्छा तबीयत कोई ना, आराम करो आप, क्योंकि समझ में तो कुछ आएगा नहीं फिर तबीयत खराब है तो कोई दिक्कत नहीं है, समझ सकते हैं, क्योंकि फायदा नहीं है उसका। फिर तबीयत खराब में आप पढ़ते हो ना तो उसका फायदा भी नहीं है, उस दिमाग में नहीं बैठेगा टाइम। इससे अच्छा रेस्ट करो तो जल्दी ठीक हो जाओगे। लाइक करो वीडियो को, लाइक करने भी तबीयत में सुधार आ जाता है, ठीक है। विनीता, प्रविंदर धीमान, हरेंद्र, ज्ञान नमो, ज्ञानमो, राहुल, गोविंद, भारद्वाज, सोनी, ठीक है, आ जाइए। उत्पादन संयंत्रों में किस प्रकार की केबल बिछाने का विधि का प्रयोग किया जाता है, किस प्रकार, उत्पादन संयंत्रों की बात कर रहा है, ठीक है ना। Method use in the generating station, generating station के अंदर किस प्रकार की केबल बिछाने का यूज किया जाता है, ठीक है।
तो डक्ट के अंदर तो जो कंजेस्टेड एरिया होता है, यानी जहां पर बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ होती है, जैसे शहर के अंदर, ठीक है ना, या रिहायशी एरियो के अंदर जब केबल बिछाते हैं तो डक्ट यानी पाइप के अंदर से, पाइप या डक्ट दोनों एक ही बात है, पाइप डक्ट छोटी होती है उसको डक्ट कह देते हैं, बड़ी चीज को हम पाइप कह देते हैं। और जब इलेक्ट्रिकल में हम पाइप का जब यूज करते हैं तो वहां पे लगभग मोस्ट ऑफ डक्ट नाम शब्द का यूज करते हैं, ठीक है ना। डक्टलेस जब हम शरीर में छोटी नलियों की बात करते हैं तब भी हम करते हैं डक्ट, ठीक है। तो इन डक्ट, डक्ट में कहाँ बिछाएंगे बोले जी हवा में भवन के साथ डायरेक्ट इन ग्राउंड, सीधे जमीन में गाड़ देना, यानी कम ग्राउंड की केबल है और बहुत बढ़िया एरिया जहाँ नमी वगैरह का प्रभाव नहीं होता, रेगिस्तान वगैरह में जैसे नमी वगैरह का जल्दी से प्रभाव नहीं होता, टेम्परेचर का एक मीटर नीचे सीधी जमीन में गाड़ देते हैं, तो वो होता है रेगिस्तान वगैरह में जहां पर क्या है नुकसान होने के खतरे जो है वो कम होते हैं, ठीक है। ये हवा के अंदर केबल बिछाते हैं। आप पावर जनरेशन एलम लगा है कोई, या आप बिजली बोर्ड में गए हो, ऊपर ऊपर बड़ी बड़ी केबलें बिछी होती है, जिस प्रकार आजकल गांव के अंदर केबलें बिछी होती है, तो पोल के ऊपर केबल बिछाना, ठीक है। तो पोल के ऊपर रेक इन हवा में केबल बिछाने को हम क्या कहते हैं, डक्ट में पाइप। डक्ट का मतलब ही पाइप होता है ना, डक्ट में इन डक्ट कह रहा है पाइप के अंदर, तो दस का क्या हो जाएगा, जनरेशन जो होता है वो उसके अंदर करते हैं, क्योंकि वहां पर कोई सामान्य मनुष्य को जाने की अनुमति नहीं दी जाती। तांबे के परमाणु, कल का क्वेश्चन है, सेम का सेम रिपीट हुआ था, ठीक है ना, एक दो तीन चार आठ। तो तांबे में कितने होते हैं, कॉपर में कितने होते हैं, बोलो जी आप बताओ। कॉपर में उनतीस होते हैं, कॉपर में कितने होते हैं, उनतीस होते हैं। और बाहर संयोजी इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, तो संयोजी यानी बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन एक होता है। कैसे जी, बोलो जी दो आठ है अठारह एक, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा एक। ये ऑप्शन किसका है सही? <laughs> क्या बात है यार, ठीक है ना। संयोजी इलेक्ट्रॉन किसे कहते हैं पता है क्या? आबंध कितने इलेक्ट्रॉन तांबे परमाणु में आबंध, यानी सेल भी वैलेंस, देखो यहाँ पर दिया हुआ है आबंध आबंध पता नहीं होता, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं इनको। बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या जितनी होती है वो संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। तांबे में होता है। सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम आर्सेनाइड में कितना होता है? चार होता है बाह्य कक्ष में, टेट्रा उसे बोलते हैं। एक दो तीन वाले चालक कहलाते हैं, चार वाले अर्धचालक कहलाते हैं, पांच छह सात आठ वाले अचालक कहलाते हैं, ठीक। बफरिंग कहां से आ गई? होने वाले सरकारी आदमी की राम राम भाई। दो आठ अठारह दिव्या डी आ जाएगा। अच्छा क्या है, कल सेम का सेम देखो रेगुलर क्वेश्चन उठा लिए, ये भी उठाया, एक पीछे बताया वो भी उठाया, रायपुर वाला जो एग्जाम था उसमें, ठीक है, कल करवाया था जो, तीसरा लगातार क्वेश्चन उठा लिया, ठीक है, छह सात क्वेश्चन।
कल ही बता, विद्युत धारा का नियॉन लैंप जो होता है, ठीक है, वो किस पे प्रभाव, हीटिंग प्रभाव पे कौन काम करता है, हीटर वगैरह जो होते हैं, ठीक है ना, हीटिंग उसमें प्रभाव पे आपका एक जो होता है ना थर्मोकपल या जो ताप यंत्र है वो भी उसमें प्रभाव पे काम करते हैं, ठीक है ना। मेरे को ये बताओ थर्मोकपल किस पे काम करता है, और हॉट वायर, जैसे हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट जो होता है ये किसको मापने के काम आता है, और एक होता है थर्मोकपल, थर्मोकपल ताप युग्मक, ये किस प्रभाव पे काम करता है, तो ये आपका उष्मीय प्रभाव पे काम करता है, ये पीजो इलेक्ट्रिक या सीबेक प्रभाव पे काम करता है। मैं बता ही देता हूँ सीबेक प्रभाव पे। दोनों एम्पियर यानी करंट मापने के काम आते हैं, बहुत कम करंट यानी उच्च धारा की, उच्च आवृत्ति की करंट मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। मैग्नेटिक इफेक्ट आप जानते ही हो, ठीक है। केमिकल इफेक्ट, रासायनिक प्रभाव पे आपका एक ज्यादातर क्या आता है, आपका सेल ही पूछा जाता है आपसे, गैस आयनीकरण हो जाएगा, गैस आयनीकरण, चाहे मरकरी वेपर लैंप पूछे आपसे, सोडियम वेपर लैंप पूछे आपसे, ठीक है, तो गैस आयनीकरण आई। होता क्या है गैस आयनीकरण, गैस आयो आयोनाइजेशन, सही समझ में आ रहा, पीजो इलेक्ट्रिक, हाँ ठीक है। थर्मोकपल, सीबेक इफेक्ट और piezo electric. Piezo electric effect Seebeck नामक वैज्ञानिक ने दिया था और इसे सीबेक इफेक्ट भी कहते हैं, है ना। Heating effect, I square R T, सत्रह किलो पच्चीस लाइव। कुचालक का प्रतिरोध कितना होता है? कई बार देखो क्वेश्चन क्या होता है, इकाई क्या है, ये देखो अलग तरीके से पूछा है, यूनिट ऑफ अलग तरीके से पूछा है, ठीक है ना। कुचालक का प्रतिरोध हमें पता है, बोलो जी हमें क्या पता है, कुचालक जो होता है ना, अचालक का प्रतिरोध क्या होता है, एक मेगा ओम से ज्यादा होता है, एक मेगा से ओम से क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। आपसे कई बार ये पूछ लिया जाता है आर्मेचर का प्रतिरोध कितना होता है, तो आर्मेचर का प्रतिरोध निम्न यानी एक ओम से कम होता है, एक ओम से क्या होता है, कम होता है, ठीक है। और मध्यम प्रतिरोध ज्यादातर, मध्यम प्रतिरोध किसका पाया जाता है, मध्यम इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम जो होते हैं ना आपके इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, ठीक है, उनके जैसे ट्रांजिस्टर, बीजेटी, ठीक है ना, ट्रांजिस्टर वगैरह इनके पाए जाते हैं मध्यम, ठीक है। किस किस का प्रयोग किया जाता है ये आपको पता ही है, बहुत बार बता भी दिया आपको और पीछे भी समझा होगा। तो एक किलो ओम में नहीं लिया जाता, तो इसका आंसर क्या होगा, डी मेगा ओम में लिया जाता है। किसमें लिया जाता है, मेगा ओम में। थोड़ा सा क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन पहली बार पढ़े होते हो तो आप आंसर देते भी ओम प्रतिरोध का मात्रक तो ओम ही होता है, लेकिन इसने थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछा, वहां पर पहला ए ऑप्शन करके आते हैं आप फटाक से, ठीक है ना, तो ये मेगा ओम इसका आंसर आएगा। ना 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 ना।
सेशन सही चल रहा है? रवि कुमार सारे क्वेश्चन करवाओगे क्या? अरे मैंने तो करवा दिए हैं, दो तीन चैप्टर रहे हैं भाई। कौन सी वीडियो होगी ये, जाके देखो निम्मी की प्लेलिस्ट जाके देखो कहाँ रह गए हो। इन्फिनिटिव टू जीरो स्केल कहाँ गया? मेगर टू कोयल होता है तो नब्बे डिग्री पे होता है। मेगर में डीसी जनरेटर शंट प्रकार के जनरेटर का यूज किया जाता है, एक ओम मीटर लगा होता है, ठीक है ना। और ग्राउंड और उसके या न्यूट्रल या लाइन के बीच में, यानी उच्च वोल उच्च जो वोल्टेज है उसके बीच में क्या जोड़ा जाता है, एक प्रतिरोध को जोड़ा जाता है जिसका प्रतिरोध हमें मापना है, ठीक है। एक बैटरी का यूज होता है अगर इलेक्ट्रॉनिक्स है तो, नहीं तो हम जनरेटर का यूज करते हैं, शंट जनरेटर का, एक हैंडल से चलने वाला होता है, ठीक है ना। 140 से 160 आरपीएम उसकी स्पीड होती है। और भी बताना है क्या कुछ? ठीक है, 500 हज़ार और 1500 वोल्ट तक इसकी उत्पादन क्षमता होती है। बहुत ज़्यादा वोल्टेज को उत्पादन करने की जरूरी होती है। एक एक प्रकार का अरेखीय प्रकार का मतलब अनुपातिक सा दर्शाता है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू दिखाता है, ये पूरी वैल्यू एग्जैक्ट वैल्यू नहीं दिखाता। मेगर की कहानी सुनवा दो सर। <laughs> कौन सा विद्युत उपकरण अधिक अतिरिक्त धारा संचरण करता है? विद्युत उपकरण अधिक धारा संचरण करता है, करंट प्रोटेक्शन। अच्छा ये देखो, ये दिया हुआ कोर एक्सेस करंट प्रोटेक्शन, मैं फिर बता देता हूं कोर एक्सेस के लिए। देखो ये कॉस है, या को ए आर एस ई, तो ऐसा शब्द आपको दिखाई दे मान लो, ठीक है ना। और इसने क्या कहा है, अधिक धारा एक्सेस का है, तो इसका जो होगा वो क्या होगा आंसर, ठीक है। एक और आएगा उसका आंसर क्या होगा, तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, पुण्य वायर का, ठीक है ना। किसका यूज करते हैं, पुनः रीवायर, कहानी सुनता और बनता भी <laughs> ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, रीवायरेबल वायरेबल फ्यूज का इस्तेमाल करते हैं, यानी जिसको हम क्या कहते हैं, किट कैट फ्यूज कहते हैं। क्या कहते हैं, किट कैट फ्यूज कहते हैं, ठीक है ना। और इसकी फ्यूजिंग फैक्टर बता दो कितना होता है, फ्यूजिंग फैक्टर इसका कितना होता है, इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। यानी ये जो केबल है, ये देखो विद्युत उपकरण अधिक धारा संसरण, केबल का क्या होता है ये, तो ये होता है 0.81। इसका जो मल्टीप्लायर फैक्टर होता है वो कितना होता है, ठीक है ना, यानी गुणांक गुणक वो कितना होता है मल्टीप्लायर फैक्टर, तो वो होता है 0.81। पीछे आपने गुणा किया था ना, तो ये होता है, ठीक है। किसका यूज करेंगे, और अगर आ जाए अतिरिक्त धारा से और अलग तरीके का एक क्वेश्चन आएगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा, तो उसके अंदर हम किसका कार्टिलेज फ्यूज या एचआरसी फ्यूज का यूज करते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, रिवाइबल फ्यूज बाई।
हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही आपको? समझ में आ रहा है सही से? ये वो जॉइंट बता दो जल्दी से मेरे को, ये जॉइंट बता दो, बता दो अब इस जॉइंट का नाम बता दो। सिरोपरी लाइन में चालक की लंबाई बढ़ाने के लिए किस जॉइंट का प्रयोग किया जाता है? चालक की लंबाई बढ़ा रही सिरोपरी लाइन के अंदर सर्विस लाइन जो है उससे एक अतिरिक्त सप्लाई लेने के लिए हम करते हैं ब्रिटानिया टी जॉइंट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। क्या करते हैं? ब्रिटानिया टी जॉइंट, इस प्रकार का जॉइंट होता है, ठीक है ना। ये तार जा रहा है, जैसे ये तार है, ठीक है, और ये तार है, मान लो सीधा केबल के अंदर लगाना हो तो हम क्या कर देते हैं इसको इस प्रकार से, ठीक है, टी जॉइंट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? टी जॉइंट बोलते हैं, ठीक है। ब्रिटानिया टी जॉइंट इस प्रकार का होता है कि ये छड़ हो गई आपकी और ये आपका एक चालक जा रहा है, जैसे ब्रिटानिया टी जॉइंट, देखो ये छड़ क्या है, ये चालक है, ठीक है, और इसके अंदर आपको ऐसे करके ऐसे बांध दो, ठीक है, तो ये बन गया टी सा, और इसके ऊपर क्या बांध देते हैं आप? तार बांध देते हैं, इसको बोलते हैं ब्रिटानिया टी जॉइंट। और ये किया जाता है सिरोपरी लाइन के अंदर, ओवर हेड लाइन में, सिरोपरी लाइन में इसका प्रयोग किया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं? ब्रिटानिया टी जॉइंट कहते हैं, ठीक है, टी जॉइंट कहते हैं, मजबूत होता है। ये सिंपल टी जॉइंट होता है जो वायर वगैरह केबल वगैरह में यूज करते हैं, ठीक है। एरियल टेप, और ये क्या होता है? ये सामान्यतः यूज होता है, बहुत कम धारा वाले में यूज होता है। इसकी जो है यांत्रिक क्षमता कम होती है, यांत्रिक क्षमता बहुत कम होती है। सबसे कम पूछे यांत्रिक सबसे सबसे कम किसकी होती है? स्क्वायर जॉइंट सबसे कम होती है, ठीक है ना। सीधा ऐसे करके ऐसे कर देते हो आप और ऐसे जोड़ देते हो तो वो होता है स्क्वायर जॉइंट, ठीक है। तो ये कौन सा आएगा? और बढ़ाने के लिए वेस्टर्न टी जॉइंट कौन सा होता है देख लो, बता देता हूं एक बार, थोड़ा सा आप थोड़ा सा ध्यान कर लो। ये केबल है, ठीक है ना, तो ये वेस्टर्न केबल जॉइंट आपने क्या किया, थोड़ा सा तो इधर मोड़ दिया, तार बीच में रखा, ये देखो पहले समझ लो इस बात को, ये ये तार लेके गए आप और आपने क्या किया, ये जो तार है ना इसके ऊपर यहाँ पर इसको जॉइंट मार दिया, थोड़ा सा बड़ा बनाऊंगा, जॉइंट मार दिया, इस तार को लेके गए और इसके ऊपर जॉइंट मार दिया, समझ में ना आए तो यानी इसमें क्या बढ़ेगी, चालक की लंबाई बढ़ेगी, चालक की लंबाई बढ़ेगी। तो चालक की लंबाई बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, यानी एक तार थोड़ा इधर मारा और एक तार को आपने थोड़ा इधर जॉइंट मार दिया, समझ में आई बात? बोले ये है, ये तार है, यहाँ पे थोड़ा मारा और इधर से जो तार आ रहा है, इधर से जो तार आ रहा है उसको इसके ऊपर आगे, यानी आगे पीछे, यानी इधर वाले तार को उधर लेके चले गए और इधर वाले का इधर जॉइंट मारा, उसे बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, वेस्टर्न टी जॉइंट। क्वेश्चन अच्छे हैं, प्यारे हैं, बढ़िया हैं। तो लंबाई बढ़ाने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, वेस्टर्न टी जॉइंट का प्रयोग करेंगे। डी जिसका है वो सही है। समझ में आ रहा है क्या? ब्यूटीफुल जॉइंट होता है, बहुत सुंदर जॉइंट होता है, हाँ ठीक है ना, प्यार करने वाला, इतना सुंदर ताजमहल भी उसके आगे शर्मा जाता है, ठीक है। सतीश चल गया है, अपडेट कर लो।
ये क्लासें आपको बाद में भी काम आएगी, क्योंकि पीडीएफ से पढ़ोगे, आंसर देख देख के पढ़ोगे ज़्यादा टाइम लगेगा आपको, आगे पीछे आंसर देखोगे और इससे कम टाइम लगेगा, ठीक है ना। जब स्पीड बढ़ा के देखते हो तो इसमें कम टाइम लगेगा, लेकिन अब आप लाइव आते हो तो इससे कॉन्फिडेंस रहता है। लाइक और लाइव से हमारा कॉन्फिडेंस एनर्जी बिल्ड होती है, और इस तरीके का प्यार जब आप देते हो ना तो मज़ा आ जाता है, ठीक है। डेली आपके लिए मैराथन लेके आ रहे हैं, डेली आपके लिए परिश्रम मेहनत कर रहे हैं, चाहे कैसा भी हो। और देख लो आप, तो आपका भी फर्ज बनता है कुछ सपोर्ट करने का मेरे हिसाब से, ठीक है। अगर आपकी जगह मैं होता तो जरूर, ठीक है ना, सपोर्ट करता मैं। एल्यूमिनियम चालकों को सोल्डर करने के लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग का प्रयोग किया जाता है? तीन सोल्डरिंग मैंने बताई थी, सोल्डरिंग फ्लक्स का प्रयोग, ठीक है ना। अगर कहते हैं सोल्डरिंग कौन सा होता है तो सोल्डर एल्यूमिनियम के लिए एक स्पेशल याद करना एल्यूमिनियम का, एल का पी, एल का पी, एल का पी, एल का पी का प्रयोग किया जाता है एल्यूमिनियम के लिए सोल्डर का। अगर फ्लक्स की बात करें तो तीन ही फ्लक्स है जी, कौन कौन से? आयरा नंबर सेवन, अब तो नंबर बोर लिखना पड़ेगा ना, सेवन, सारी चीजें करवाई गई है। केराइट प्रकार का होता है, केरेलाइट कह दो या केराइट प्रकार का होता है, और एक और बताया था आपको मैंने, क्या बताया था? केराइट प्रकार का होता है, केरेनाइट प्रकार का होता है जी, ठीक है, काइनोल प्रकार का होता है, काइनोल। तो ये फ्लक्स होते हैं सिर्फ और सिर्फ एल्यूमिनियम के लिए, ठीक है। तो टेलो तो विद्युत कार्य के लिए प्रयोग किया जाता है जी, ठीक है ना। और ये हो जाएगा केरे अल लाइट, केर अल लाइट, ठीक है ना। जिंक क्लोराइड आपको बताया ही था, ठीक है। तो तांबा वगैरह के लिए यूज कर लेते हैं। Same ammonia rosin, ammonia rosin किसके लिए प्रयोग करते हैं? अमोनिया रोजिन हम विद्युत कार्य के लिए प्रयोग। आइडिया पेपर कब होगा? तीन तारीख को पता चल पाएगा इस बात का भाई, ठीक। ये वीडियो आपको ना बीच में आप जो क्वेश्चन, जो बीच में आप क्वेश्चन पूछते हो ना, पवन भाई क्या हाल है? बहुत बढ़िया भाई पवन, फतेहाबाद तो अभी तो कोई पता नहीं है क्योंकि अभी लगे हुए हैं मेहनत करने में पूरी खतरनाक तरीके से, लेकिन आएंगे तब जरूर बताएंगे। पवन रोलन भाई है अपना, ठीक है, ऑफलाइन का स्टूडेंट था और बहुत ही मतलब मेहनती स्टूडेंट था। दो तीन सिलेक्शन इसके हो गए हैं, अभी हाल फिलहाल ये जॉब कर रहा है बहुत मस्त तरीके से। मतलब इसने जो मेहनत की है, इसकी लगन देख के, मतलब जिस परिवार से ये उठा हुआ है और इसकी मेहनत को देखते हुए मतलब कुछ भी नहीं है, आपकी मेहनत हमारी मेहनत कुछ भी नहीं है। बहुत जज्बाती और बहुत जुनूनी बंदा है। अभी भी सीजीएल की तैयारी कर रहा है, ये बहुत बढ़िया पोस्ट लेने के चक्कर में है। तो इसने अभी ज्वाइन तो कर रखी है लेकिन ये तैयारी इसकी रेगुलर है। तो भाई जरूर आपको देख के तो हम भी मोटिवेट होते हैं।
आएंगे तो जरूर बताएंगे, बाकी हम आएंगे तब आप नहीं पाओगे ना। पिघले हुए सोल्डर को बार बार पिघलाने के क्या प्रभाव पड़ता है? अरे खराब हो जाएगा, टिन का भाग कम हो जाएगा, शीशे का भाग कम हो जाएगा, स्लग को बनते से रोक देगा, ठीक है, जोड़ों पर असमान बहाव हो जाएगा। सत्रह, सत्रह बताइए। हेलो, हाँ भाई, आएगा ना शाम को। तो क्या हो जाता है इसके अंदर, बार बार आप सोल्डरिंग करते हो तो टिन का भाग है, लेड और टिन से क्या बना होता है बताइए? सोल्डर जो बना होता है वो किससे बना होता है? लेड प्लस टिन का बना होता है, यही बना होता है क्या? सोल्डर लेड प्लस टिन का। और लेड कितना होता है और टिन कितना होता है ये बताइए मेरे को। यानी लेड तिरसठ परसेंट होता है क्या, और टिन जो होता है वो कितना होता है? सैंतीस परसेंट इसमें होता है, ठीक है। सोल्डर की प्रतिरोधकता क्या होती है, ठीक है ना, प्रतिरोध क्या होता है? सोल्डर का प्रतिरोध जो होता है वो क्या होता है? इसका कम गलनांक होता है, कम गलनांक और कम प्रतिरोध होना चाहिए, कम प्रतिरोध होना चाहिए, ठीक है। और ये लेड और टिन किया जाता है नरम सोल्डरिंग के अंदर। किसके प्रयोग किया जाता है? नरम सोल्डरिंग के लिए, जिसको 300 डिग्री से नीचे, 300 डिग्री सेल्सियस से नीचे के लिए इस्तेमाल करते हैं आप इलेक्ट्रिकल कार्य के लिए, है ना। तिरसठ सैंतीस साठ चालीस फिर क्या हो जाता है उसमें यूज होता है, ठीक है ना। रमन को सोलह दोनों होते हैं भाई, साठ चालीस और तीस, चालीस साठ हो है। लेड तीन सौ कम गलना कम प्रतिरोध, लेड तिरसठ सही है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। पचास पचास गोविंद वाह जी वाह, ठीक है, ये होता है, सही है ये, ठीक है ना। साठ चालीस भी होता है, साठ अलग होता है। टिन कंटेंट क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, जिसमें क्या होता है टिन, लेड को मिलाने से कठोरता बढ़ती है, टिन को मिलाने से ज्यादा क्या बनती है? मुलायम ज्यादा होता है।
Surendra Kumar, highly resistivity होती है तो सोल्डरिंग करेंगे क्यों, बताइए। इसका मतलब तो आप एक रजिस्टर डाल रहे हो उसके बीच में, दो चालकों के बीच में सोल्डरिंग की जाती है चालकता बढ़ाने के लिए। क्वेश्चन आता है ना, सोल्डरिंग का मेन उद्देश्य क्या है? जोड़ को मजबूत करना और चालकता बढ़ाना। खालिद खान, सोमवीर, खालिद, सुमित, अनिल चौधरी, दिव्या, सुरेंद्र, खालिद खान। डी, डी ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा देखो, केबल के पीवीसी कुचालक पर क्या होगा यदि अत्यधिक धारा लंबे समय तक बहेगी? कुचालक धारा ज्यादा बहेगी किसी भी, मतलब पीवीसी जो है, पीवीसी की फुल फॉर्म आपको पता ही है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। अगर किसी चालक से ज्यादा धारा बहेगी तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इसके इंसुलेटर जो है उसकी क्या हो जाएगी, प्रतिरोधक जो होता है वो प्रतिरोध क्या होना शुरू हो जाएगा, घटना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। और एक टाइम ऐसा भी आता है, आपने देखा भी होगा, अभी ऊपर वाला इंसुलेशन जल भी जाता है अगर ज्यादा धारा गर्म होकर क्या होगा, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा। और अचालक पदार्थ होती है, देखो ज्यादा कंसेप्ट बताता हूँ, अत्याधिक धारा लंबे समय तक बहेगी, करंट बढ़ेगा, यानी करंट ज्यादा बह रहा है, करंट बह रहा है तो उष्मा उत्पन्न हो रही है, नॉर्मल सी बात है, तार गर्म हो रहा है, और गर्मी बढ़ाने से अचालक पदार्थ क्या होता है, अचालक पदार्थ एंटीसी प्रकार का होता है, टेम्परेचर बढ़ेगा उसकी क्या हो जाएगी, प्रतिरोधकता घटनी शुरू हो जाती है, चालकता बढ़नी शुरू हो जाती है, तो टेम्परेचर बढ़ने से अचालक पदार्थ की क्या होगी, कुचालक की प्रतिरोध घटेगा, ठीक है ना, प्रतिरोध क्या होगा, घटेगा। डी ऑप्शन सही है, पॉलीविनाइल क्लोराइड। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, सब बहुत बढ़िया, सबके बहुत बढ़िया लाइक और बहुत बढ़िया प्यार। नहीं किया वो कर देंगे क्योंकि वो कर ही देते हैं, अच्छे बालक हैं सब, प्यारे प्यारे हैं सब, सरकारी नौकरी लगने वाले हैं। जो इस हालात में पढ़ता रहेगा आराम से लग जाएगा, आपको भी पता है, हमें भी पता है, सबको पता है। क्योंकि केबल बिछाने में कौन सी विधि सेकेंड क्षेत्रों में प्रयुक्त होती है, थोड़ी देर पहले ही बताया गया है। कंजेस्टेड एरिया जो होता है, कंजेस्टेड एरिया या शहरी इलाकों में या रियासी एरिया जो होता है उसके अंदर जो प्रयोग किया जाता है, तो हवा में कहाँ किया जाता है, जनरेशन या वितरण के अंदर प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। डक्ट पाइप के अंदर प्रयोग किया जाता है ताकि कटे वटे न हो। भवनों के साथ में डायरेक्ट द ग्राउंड सीधे जमीन में नहीं किया जाता, तो किसके साथ किया जाता है, B B B B B.
B B B B B B, ठीक है, बी आ जाएगा, सभी का बी आ रहा है, बहुत धन्यवाद आपका इतना बढ़िया पढ़ने के लिए। बस ये दोबारा आ गया, बताओ दोबारा आ गया। ये क्वेश्चन करने से क्या होगा, ये क्या होता है, सिम्बैस, सिम्बैस दो तीन बार रिवाइज कर लो, सिम्बैस। तो ये है, ये आर्मरिंग है, ये बेंडिंग है, ये मेटल शीट है, और ये इंसुलेटर, और ये क्या है, तो आप कहोगे तो ये इंसुलेटर कहाँ पे है, नहीं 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 नहीं, इसके ये केबल है और ये क्या है, इंसुलेटर है, ये मेटालिक सीट है, थोड़ा आगे पीछे हो गया ना, ठीक है। तो ये क्या होगी, बीस का डी, लेड शीट होगी, मेटालिक शीट हो गई, ठीक है। लेकिन इसे जिस तरीके से लिख रखा है, देखो एक ये गैप भी बना रखा है, ये गैप भी बना रखा है, ये गैप भी बना रखा है, ये गैप, यानी एक गैप तो ये बना रखा है, दूसरा ये हो गया, तीसरा गैप ये हो गया, चौथा ये हो गया, और पांचवा ये हो गया, छठा और सातवां। देखो तो, तो सात गैप हो गए, लेकिन अपने पास तो चार ही है, ठीक है, चार ही है। लेकिन इस हिसाब से अगर आप आते तो इसके अंदर हम इंसुलेटर होता तो वह जाके दे के आते, लेकिन इसने इंसुलेटर ऑप्शन ही नहीं दिया बेचारे ने, तो बहुत बढ़िया कर दिया, लेड शीट। क्या होगा, लेड शीट हो जाएगा। ये आ गया देखो। अच्छा ये वही है, सेम ही है क्या, इक्कीस नंबर सेम आ गया भाई, है ना। भूमिगत केबल किस प्रकार के दोष, ठीक है। <laughs> पहले यार लाइव में तो एड नहीं आती थी कभी पहले, अब आने लगी क्या। भूदोष लघु परिपथ दोष, देखो इसके अंदर वही जोड़ा, वही सेम का सेम है बी। अच्छा एक पंथ दो काज, बोलो जी नौकरी भी कर रहे हैं और क्लास भी देख रहे हैं, अरे बहुत बढ़िया भैया, ध्यान कर लेना बिजली बिजली वाली हो कहीं नौकरी के चक्कर में हाथ करंट में डाल दो, है? एक समय एक काम हो जाए तो भी बहुत है। धात्विक कवच को जंग लगने से कौन बचाता है बताइए, धात्विक कवच को जंग लगने से कौन बचाता है, सर्विंग, ठीक है। तो हमें पता है सिम बेस, ठीक है ना, ये इसको बचाता है, ये इसको बचाता है, ये इसको बचाता है, ये इसको बचाता है, ये इसको बचाता है। तो ये धात्विक कवच है, इसको कौन बचा रहा है, तो मेटालिक सीट को बी बचा रहा है। कौन बचा रहा है, बी बेडिंग आ जाएगा। कौन बचा रहा है, बेडिंग आ जाएगा, ठीक है, बेडिंग आ जाएगा। बाकी आप अच्छे तरीके से जानते हो।
लाइव में पहले नहीं आती थी, शायद अभी ऑप्शन आ गया एक, अभी आने लग गई है तो पता नहीं, रोज फीचर बदलते हैं भाई, कल क्या आएगा इसका कोई पता नहीं। सोल्डरिंग आयरन को उपयोग न करने के समय, जैसे आपने देखा भी होगा पहले टेलीग्राम पे कॉपीराइट नहीं आता था, अब दूसरे की आप पीडीएफ टेलीग्राम में सेव कर देते हो, मान लो पीडीएफ शेयर कर देते हो और कुछ करते हो तो उसमें कॉपीराइट आके ब्लॉक हो जाता है चैनल, चल कार्रवाई होगी, ठीक है ना। तो ये कॉपीराइट वाला, पहले फेसबुक पे कॉपीराइट नहीं आता था, अब एक मिनट में कॉपीराइट आता है, दो मिनट में बंद कर देता है, आपसे रीजन भी नहीं पूछता। तो सारी चीज़ें अलग अलग टाइम आता है, जैसे बदलती जा रही है, ठीक है। और टेलीग्राम पे भी प्रीमियम आ गया है, उसको भी आपको खरीदना पड़ेगा तब जाके बात बनेगी। WhatsApp पे चैनल बन गया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया है अपने चैनल का। आयरन का उपयोग न करने में स्टैंड क्यों रखना आवश्यक होता है? ऐसे रखते हैं ना आप, आयरन का उपयोग नहीं करते तो उसके अंदर ये आयरन बिट सी ऐसे डाल के छोड़ देते हैं, ऐसे स्प्रिंग सा होता है, ठीक है। तो वो किससे बचने के लिए भी, इसको कोई टच कर ले तो क्या है, छुए बगैर गर्मी ना लगे, यानी इसका हाथ वगैरह ना जल जाए, इसके लिए हम क्या करते हैं, स्टैंड, आयरन स्टैंड का प्रयोग करते हैं। तो यह जलने व अग्नि से रोकता है, अतिरिक्त उष्मा से नियंत्रित करता है, सोल्डरिंग प्रक्रिया समय बचाता है, संचालक को विद्युत झटके से बचाता है। तो ये आंसर गलत हो जाएंगे। ये क्या है, प्रिवेंट बर्न, यानी जलने से और आग लगने से बचाता है, क्योंकि आप रखोगे तो आग लग सकता है। अच्छा, 101 वाली एड नहीं आई क्या? ठीक है, एक सौ एक वाली क्या? हाँ भाई 101 वाली एड, इतना मतलब प्यार है आपका, आपको तसल्ली मिल जाए तो कर ही देते हैं। अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हैं, चलो कर देते हैं फिर। एड लो, एक, एक सौ एक नंबर एड आ गई। अच्छा, S S C L M S electrician कोई भी क्लास नोट्स चाहिए Electrician की थ्योरी के लिए तो एक सौ एक रुपये में मिलेंगे। अट्ठानवे एक सौ छब्बीस पचपन जीरो चालीस पे मैसेज कर सकते हो। बहुत बढ़िया और प्यारे और बहुत बढ़िया हैंड राइटिंग के अंदर बनाए गए हैं, आप मैसेज कीजिए और मज़ा लीजिए इसका, ठीक है। बस तीन मिनट की वीडियो बना के डेढ़ मिनट ऐड कर देते हैं, बस यही तो है जज्बा, जलवा है जज्बा। ये चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। जंक्शन बॉक्स में कैसे मिलते हैं? बोले चूहे के पूंछ जैसे जॉइंट, ऐसा जॉइंट होता है ना, ये देखो जंक्शन, ये तार आपके पास, ये ये तार था और ये तार था, आपको छील लिया और इस तार को इसके साथ में लपेट दिया। आप सीधा लपेट देते हो ना ऐसे ऐसे करके, दो तार के इकट्ठा करके आप ये बहुत जॉइंट मारते हो, आपको पता नहीं है, पिग जॉइंट या रेड टेल जॉइंट इसको बोलते हैं, इस जॉइंट बहुत लगाते हो आप ये।
मैरिड जॉइंट क्या होता है? मैरिड, मैरिड करते हैं तो क्या होता है? शादी करते हैं तो आजकल तो स्टेज पे हाथ मिला के चढ़ाते हैं ना वहां पे, तो वो वाला जॉइंट होता है ये। अच्छा ये <laughs> आ ही गया क्या? क्या नाम है इसका? ठीक है, क्या नाम है इसका? ठीक है, देखो हाथ मिलाने वाला सा जॉइंट है, एक तरफ से ये तार है और एक तरफ से ये तार है, दोनों क्या करते हैं इस प्रकार से एक दूसरे पे चढ़े होते हैं, ये तार इस पे चढ़ गया, ये इस पे चढ़ गया, ठीक है ना, इस प्रकार से चढ़ जाते हैं, ठीक है ना। तो इसे क्या बोलते हैं? मैरिड जॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैरिड जॉइंट बोलते हैं। शादी वाला बंधन होता है ना जैसे, ठीक है, वो साजन साजन तुझको तेरी दुल्हन पुकारे आजा, एक वो गाना सा स्पेशल चलता है यार, भूल गया मैं। दुल्हन को, दुल्हन जब आती है ना ऐसे मतलब धीरे धीरे चार पांच उसकी सहेलियां आगे पीछे उसकी सहायता करने में, वो चलता तो है, कौन सा चलता है, शादी जोड़, हमारी शादी में है। अब तो प्री वेडिंग शूट भी होता है। <laughs> हाँ भाई आजकल तो मतलब हीरो हीरोइन बनते हैं पहले ही, क्या सिस्टम चला रहा है भैया। ठीक है, पहले यहाँ मतलब दूल्हे दुल्हनिया का और दुल्हनिया दूल्हे का मुंह नहीं देख पाते थे शादी से पहले, मुंह दिखाई देनी पड़ती थी। बोले अब मुंह दिखाई के नाम पे सिर्फ रस्म होती है, बाकी मुंह तो काफी टाइम पहले ही देख लिया होता है ना, तो मुंह दिखाई की रस्म रस्म बच गई है। ब्रिटानिया टी जॉइंट का उपयोग क्या है? Extending length of the line, ये तो क्या होता है? वेस्टर्न टी जॉइंट होता है, लाइन की लंबाई बढ़ाने के लिए वेस्टर्न टी जॉइंट होता है, ठीक है ना। Inside and outside wiring installation, यानी आंतरिक और बाह्य वायरिंग स्थापित करने के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। चालक व यांत्रिक तनाव आवश्यकता नहीं होती। ये कौन सा स्क्वेड जो क्या नाम था उसका नाम भूल गया मैं, स्क्वेड जॉइंट जो होता है वो जब से सुंदर जॉइंट जो है उसके लिए तनाव की आवश्यकता नहीं है, उसमें प्रयोग होता है। सिरोपरी लाइन में सेवा जुड़ाव के लिए, यानी सेवा प्री लाइन में सर्विस जुड़ाव जो होती है उसके लिए, ठीक है ना, इसका प्रयोग किया जाता है। तो ब्रिटानिया टी जॉइंट ऐसा होता है, ये चालक जा रहा है और आपने ये चालक ऐसे लगाया और ऐसे कर दिया और इसके ऊपर आपने क्या है एल्यूमिनियम का तार लपेट दिया, तो ब्रिटानिया टी जॉइंट है। ये कौन सी लाइन है? सिरोपरी ओवरहेड लाइन है। तो इसमें आपने क्या ले ली, नई लाइन ले ली, सर्विस लाइन। सर्विस लाइन मतलब घर के लिए।
मैकेनिकल स्ट्रॉन्ग वेस्टर्न जॉइंट होता है, हाँ भाई ठीक है ना। स्कार्फ जॉइंट, ब्यूटीफुल जॉइंट जो है उसके लिए क्या है, उसकी यांत्रिक तनाव बहुत कम होती है, तो उसके लिए आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। और ये नॉर्मल यूज होता है, सिरोपरी लाइन में ये यूज होता है। छब्बीस बारह नौ क्वेश्चन है पूरे, ठीक है। डिले चल रहे हैं भाई, डिले अच्छे क्वेश्चन। सोल्डरिंग के, जॉइंट के, केबल के, अंडरग्राउंड केबल के, तीन चार चैप्टर के इकट्ठे ही है। बोले शादी वाले देखने आए, बोले अभी क्या करता है, बोले हाले तो तंग ही करता है, तो बेला होता है ऐसे तीन बाद में शादी करवाऊंगा। अच्छा नौकरी लग जा बाद में शादी करवाएगा। पर्सनल बातें मत पूछा करो यार तुम। सर्विसिंग और रिपेयरिंग कार्य के लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग विधि का प्रयोग किया जाता है? देखो सर्विसिंग और रिपेयरिंग कार्य के लिए हम नॉर्मल यूज करते हैं, उसका नाम होता है, क्या नाम होता है बताइए, ठीक है। तो उसके लिए हम किसका यूज करते हैं रिपेयरिंग के लिए, ठीक है, सोल्डरिंग गन का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? सोल्डरिंग गन का प्रयोग करते हैं। रिपेयरिंग कार्य के लिए, सर्विसिंग के लिए हम क्या करते हैं, सर्विसिंग के लिए और रिपेयरिंग कार्य के लिए किस गन, सोल्डरिंग गन का होता है। ज्वाला थोड़ा जाई हाई टेम्परेचर के लिए प्रयोग किया जाता है, वहां पर किया जाता है। डीप सोल्डरिंग आपका प्रयोग होता है कहाँ पे, जब प्रोडक्शन हो रहा है या पीसीबी के लिए इसका आंसर आता है। और इलेक्ट्रिकल कार्यों के लिए हम क्या करते हैं, सोल्डरिंग गन का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन कट जाते हैं। भी अगर नया क्वेश्चन भी आया तो आप इतना पढ़ लोगे, इतना पढ़ लोगे, इतने क्वेश्चन कर लोगे, साथ साथ में रिवीजन हो रहा है, साथ साथ में बढ़िया सिस्टम चल रहा है आपका। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है बताइए, ठीक है। अरे पर्सनल चीज़ों का जवाब नहीं देते, कुछ चीज़ें होती है ना वो अलग रहनी चाहिए। विधि का उपयोग क्या है, डीप सोल्डरिंग विधि का उपयोग क्या है, ठीक है, डीप सोल्डरिंग है विधि का उपयोग है क्या है, नरम सोल्डरिंग, ठीक है, पाइप और केबल सोल्डरिंग ज्वाला वैसे की जाती है, पीसीबी के छोटे भागों में सोल्डरिंग का कार्य होता है, ठीक है ना, सोल्डरिंग का कार्य होता है, ये बता दो।
बच्चा तो ये भी बोल सकता है भाई, क्या नाम है आपका, सुनील। <laughs> बच्चा ये भी बोल सकता है आप तैयारी ना करो, आप छोड़ दोगे क्या? ठीक है, जितने मुंह उतनी बातें। अप्रेंटिसशिप मांग रखी है, नहीं मांग रहा भाई, अप्रेंटिसशिप किसी में नहीं मांगते यार, कहाँ मांगते हैं बताइए, कहाँ पे मांग रखी है? पहले थी, पहले 2012-13 के अंदर मांगी गई थी। अप्रेंटिसशिप किस में है, किस में नहीं है? अप्रेंटिसशिप आपने कर रखी है और आईटीआई नहीं कर रखी। रेलवे करवाता है, इंटरनेशनल वगैरह, नेशनल वगैरह, इंटरनेशनल नेशनल जो एक्ट है उसके हिसाब से 1921 का शायद है, उसमें रेलवे अप्रेंटिसशिप करवाता है एक साल की। तो वो अगर है आपके पास तो भी आप वैलिड हो, ये कहा गया है। अप्रेंटिसशिप जरूरी नहीं है, आईटीआई आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन बस। एक्स से अंकित भाग का नाम क्या है? एक तो ये वेल्टेड केबल है, और आपको पता होना चाहिए, लो चार पांच केबल बता दूं क्या, ठीक है ना। कहीं नहीं मांगता ना रेलवे मांगती है, और ना कोई डीएमआरसी वगैरह ये भी मांगती है, ना हरियाणा लाइनमैन यूपीपी, इनमें अप्रेंटिसशिप नहीं है, एक्सपीरियंस मांगा जाता है तो वो अलग है, तो जा सकते हो, ठीक है। एक होती है बेल्टेड केबल, क्या होती है? बेल्टेड केबल। इसका क्वेश्चन बहुत बार आता है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका प्रयोग किया जाता है 11 किलो वोल्ट तक सामान्यतः, अगर कहीं जरूरत पड़ जाए तो 22 किलो वोल्ट तक भी इसका प्रयोग कर सकते हो आप। क्या कर सकते हो? बेल्टेड केबल, ठीक है ना। एक होता है सील्डेड केबल, स्क्रीन केबल भी बोलते हैं, सील्डेड केबल, ठीक है। तो इसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है बताइए? ठीक है, अंडरग्राउंड सर छियासठ, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है, इसका 33 था या छियासठ केवी था, किलो वोल्ट था। और एक होती है आपकी जो प्रेशर केबल, प्रेशर केबल, तो प्रेशर केबल ऑयल वगैरह अलग होती है, तो छियासठ केवी से प्लस के लिए इसका प्रयोग किया जाता है प्रेशर केबल का, ठीक है। तो ये कौन सी केबल है? आपकी बेल्टेड केबल है। देख लो बेल्टेड केबल है, इसके नाम बता देता हूं मैं। ये क्या है? तो ये चालक है, ये क्या है? चालक है, ठीक है। इसके ऊपर ये क्या है? तो आपका पेपर इंसुलेशन होता है। ये क्या होता है? पेपर इंसुलेशन होता है, पेपर इंसुलेशन होता है, ठीक है ना। और ये क्या होती है? लेड शीथ होती है, ये बीच में ये इंसुलेशन है, बीच में ये क्या चालक का अलग से इंसुलेशन होता है, थ्री कोर वाली है, तो ये क्या आंसर आना चाहिए इसका, ठीक है। जूट फिलिंग, पटसन फाइलिंग, आर्मरिंग नहीं होती, लेड शीथ और पेपर, तो लेड शीथ तो बाहर वाली है, इसके बीच में दिया गया है ये, ठीक है ना, बीच में दिया गया है, तो आप बताओगे ये क्या होती है, लेड शीथ। लेकिन ये लेड शीथ तो नहीं होती यार, ये पेपर इंसुलेशन होता है भाई, ठीक है ना, क्या होता है, पेपर इंसुलेशन। काम नहीं कर रहा क्योंकि तो पेपर अगर इसने यहां पे दिया इसने अगर, तो ये पेपर इंसुलेशन है, लेड शीथ ये है। स्क्रीन केबल, हाँ बाईस सौ छियासठ प्रयोग किया जाता है, बाईस तक इसका प्रयोग कर लिया जाता है। सामान्य स्थिति में ये ग्यारह किलो वोल्ट तक की जाती है, अगर उपलब्ध नहीं है तो हम कहते हैं बारह किलो वोल्ट तक इसका प्रयोग किया जाता है। लेड शीथ ये आर्मरिंग होती है, ये कवरिंग होती है, तो लेड शीथ भाई इसका आंसर जो दिया है मैं बता देता हूँ, लेड शीथ दिया है, अगर इसने यहाँ दिया हुआ है तो, अगर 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 इसने यहाँ दिया हुआ है तो लेड शीथ है, अगर इसने अंदर तक दिया है तो इसका आंसर पेपर इंसुलेशन आना चाहिए। लेकिन आप लेड शीथ याद कर लेना, सेम डायग्राम आ जाए तो इसका आंसर ये दे सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि पतली सी पट्टी चढ़ी होती है वो कागज इंसुलेशन होता है। Pressure cable, oil filled cable, हाँ एक सौ बत्तीस से ज़्यादा के लिए ऑयल फील्ड केबल प्रयोग की जाती है। छियासठ से एक सौ बत्तीस तक आपका नॉर्मल प्रेशर केबल जो होती है, और उसके बाद ऑयल फील्ड बताया हुआ है, एक एक चीज़ करवाई हुई है। Welcome to back. <laughs> कौन सा कुचालक पदार्थ भूमिगत तो केबल में गर्म यौगिक की तरह डाला जाता है, यानी जो, जो भूमिगत केबल तरह डाला। देखो इसमें क्वेश्चन ये आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन यहां से पढ़ो। Which insulating material is use at hot pouring compound for the making joint. Joint का आंसर ही नहीं है इसके अंदर कहीं पे भी हिंदी में, तो इंग्लिश यानी जॉइंट बनाने के लिए, ठीक है ना, अंडरग्राउंड केबल में कौन सा पदार्थ गर्म करके डाला जाता है, तो आपका आंसर आएगा पॉलीएमीन कास्ट बिटुमिन्स यौगिक। कौन सा डाला जाता है? बिटुमिन्स यौगिक, ठीक है। जॉइंट है, ये देखो यहाँ पे जॉइंट जॉइंट नहीं दिया हुआ कुछ भी।
एक घंटे से ऊपर हो गया क्या बोलते बोलते? मैराथन क्लास डेली यहीं मिलती है आपको, नहीं तो बस 25-30 मिनट की क्लासें आपको देखने को मिलती है, है ना, कई क्लासें देखनी पड़ती है। डेली एक चैप्टर या दो चैप्टर तो हम डेली रगड़ देते हैं, कम से कम टाइम में ज़्यादा ज़्यादा कंटेंट। भाई दोबारा चला लो, यहाँ से सही है, सारा सौदा सही है, सिस्टम सही है। भूमिगत केबल में बेंडिंग का क्या उद्देश्य है बताइए? बेंडिंग जो है उसका क्या उद्देश्य है? सिम्बेस, मेटालिक सीट को बचाना, ठीक है ना। क्या बचाना? मेटालिक सीट को, मैकेनिकल इंजरी, केबल को यांत्रिक क्षति से बचाना, ठीक है, ठीक है, केबल को नमी एवं गैस से बचाना, डी डी आ रहा है। Protect armouring the metallic sheet को कोरोजन यानी क्षरण से बचाने का काम बेडिंग करती है। क्वेश्चन पहले क्वेश्चन था, ठीक है ना, और आंसर बेडिंग था, अब आंसर ये है, क्वेश्चन बेडिंग में दिया हुआ है बस। और सेम के सेम क्वेश्चन मिलने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ गई है, बहुत ज्यादा रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन आजकल। एक तो आंसर की बनाने में मेहनत नहीं करनी पड़ती है एग्जामिनर को, ठीक है ना, और एक आपका डाउट सोल्व करना वो करना, इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है। मेटल बेट भूमिगत केबल में किस प्रकार के दोष को ज्ञात किया जाता है भाई? लूप टेस्ट से। भूमिगत केबल में, ठीक है ना, किस प्रकार के दोष, यानी what is the conduct the located the fault in the UG cable, कौन सा टेस्ट दोष जानने के लिए प्रयोग किया जाता है? इंग्लिश में थोड़ा ध्यान से बताओ, कौन सा टेस्ट किया जाता है भूमिगत केबल में दोष जानने के लिए, ठीक है, दोष के ज्ञात किया जाता है, दोष को ज्ञात, अच्छा किस प्रकार के दोष, किस प्रकार के, अब दोष तो इसके अंदर दिया ही नहीं है, दोष के बारे में पूछ रहा है हिंदी में, लेकिन इंग्लिश में पढ़ो आप, located the fault in the UG cable, यानी किस किसी केबल में दोष जानने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है भूमिगत केबल में, तो लूप टेस्ट होता है, मुर्रे लूप या वर्ले लूप टेस्ट बोलते हैं इसको, है ना। तो ध्यान से पढ़ लेना किस प्रकार का दोष, यहाँ पर टेस्ट देना था तब ये क्वेश्चन बन सकता था, अभी किस प्रकार का दोष इस टेस्ट से जाना जा सकता है, तो कोई बार हिंदी इंग्लिश में उल्टा हो जाता है। और मैं कहता हूं अगर आप हिंदी में समझ में ना आए तो चार पांच क्वेश्चन आपके सही हो सकते हैं, इंग्लिश में पढ़ लेना, चार पांच क्वेश्चन सही होने की संभावना बन जाती है। इंग्लिश में क्वेश्चन जरूर पढ़ना जो क्वेश्चन समझ में ना आए।
और इंग्लिश वाले को ही सही माना जाता है, हिंदी वाले की गौर नहीं की जाती। सात बटा एक चार जीरो है, तो यदि एक चालक को इतने से अंकित किया गया है तो ये क्या दर्शाता है? तो ऊपर वाला तो चालकों की संख्या दर्शाता है, संख्या दर्शाता है कितनी है, और ये क्या दर्शाता है? उसका व्यास दर्शाता है, ठीक है ना। एक चालक का, याद रखना, एक चालक का, यानी सात चालक, उसमें एक चालक जो इतने व्यास का है, एम एम या एस डब्ल्यू जी के अंदर दिया होता है, वो बताया बताया जाता है आपको। तो सात तो चालक है उस केबल के अंदर, और एक पॉइंट चार इतना क्या है उसका व्यास है एक चालक का। सात का कितना होगा जोड़ लो। तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, चालक की त्रिज्या, रेडियस द वन कंडक्टर, ठीक है ना, सभी चालकों का व्यास, प्रत्येक चालक का व्यास। तो आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये देखो त्रिज्या नहीं दर्शाई जाती, व्यास दर्शाया जाता है। तो सभी चालकों का क्या दर्शाएगा, ये व्यास दर्शाएगा, सभी को नहीं, प्रत्येक चालक का, एक एक चालक का व्यास दर्शाएगा और ऊपर वाले चालकों की संख्या दर्शाता है। सात चालक है और इतने व्यास के। तेरा मेरा मेरा तेरा, ये एल्यूमिनियम की चालकता बता दीजिए। ऊपर कंडक्टर होता है, आप लोग इतने, वाह जी वाह, वाह जी वाह, Govind, Shishan, Divya, Govind, tech, Khalid, Vinita, king of ghost यानी भूतों के राजा, सुक्की मेहरा, टेक सी, चौंतीस का सी। क्वेश्चन क्या है भाई, चौंतीस का सी। देखो अगर कुछ चीजें हैं नॉर्मल में देखो तो मो पर मीटर, यानी जो सिल्वर का होता है ना, सिल्वर का लगभग कितना होता है, बासठ होता है, लगभग कितना होता है, बासठ होता है मो पर, ठीक है। और छप्पन ये जो दिया हुआ है, ठीक है, सिल्वर के बाद कॉपर, कॉपर का कितना होता है, लगभग अट्ठावन होता है, वैसे लगभग कितना होता है, अलग अलग में अलग अलग चार्ट में अलग अलग मिलेगा, ठीक है। मो पर मीटर होगा, सारे गलत है, मो पर मीटर होगा, सारे गलत है, ठीक है। और पैंतीस के लगभग किसका होता है, तो आपका होता है एल्यूमिनियम का, ठीक है ना। एल्यूमिनियम का कितना होता है, छत्तीस पॉइंट नौ होता है वैसे, तो सैंतीस के करीब होता है इसका, ठीक है। तो ये होता है। अगर आपको सोने का पूछे, हाँ सोने का, गोल्ड का कितना होता है, तो चौवालीस के लगभग होता है। ओरम का पूछे तो कितना होता है, चौवालीस के लगभग होता है, ठीक है ना, अट्ठावन होता है, सही है। ये चार्ट अलग अलग चार्ट में अलग अलग वैल्यू मिलेगी आपको, कहीं पे साइमन पर सेंटीमीटर मिलेगी, ठीक है, कहीं मो पर मीटर मिलेगी, तो ये होता है। तो आंसर क्या आ जाएगा, एल्यूमिनियम का पूछा है बोलो जी, पैंतीस के करीब आंसर आ जाएगा, ठीक है ना, पैंतीस के करीब आंसर आ जाएगा।
ऑप्शन के हिसाब से नियर कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो अधिक अधिक अतिरिक्त धारा, cable provide the course excess current, ठीक है, एक क्वेश्चन था एक्सेस करंट प्रोटेक्शन केबल क्या देता है, ठीक है, क्या देता है बताइए। तो ये तो बताया ही था मैंने, जीरो पॉइंट एक, सीधा सीधा क्वेश्चन है, मल्टीप्लायर है फैक्टर बहुत, ये सब तो पकड़ लो। क्वेश्चन काफी रह गए हैं और समय बढ़ता जा रहा है। भूमिगत केबल में उदासीन चालक का आकार फेज चालक से तुलना में कितना होता है? तो एक आपकी साढ़े तीन कोर कोर केबल होती है, नाम बहुत लंबा है उसका, ठीक है। तो साढ़े तीन वाले में तीन तो क्या होते हैं, एक जैसे होते हैं, और जो न्यूट्रल होता है वो क्या होता है, आधा होता है। क्या होता है, न्यूट्रल आधा होता है, इसलिए इसको साढ़े तीन कोर केबल कहते हैं, ठीक है। फेज चालक से आधा होता है, क्या होता है, फेज चालक से आधा होता है। साढ़े तीन कोर में कितनी चालक होती है, तो साढ़े तीन कोर में चार, कितनी चार तार होती है, चार तार होती है। कितनी तार होती है, चार तार। तीन तो फेज की होती है और एक न्यूट्रल होती है, और न्यूट्रल क्या होती है, आधा व्यास की होती है, इसलिए इसको साढ़े तीन कोर चालक तार कहा जाता है। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, बहुत प्यारे आंसर दे रहे हैं, ठीक है ना, ये सबको पता है। मेरे को इसका आंसर ये बता दीजिए, मैं पानी पी लेता हूं इतने में, दो तीन क्वेश्चन आप क्लियर करो यहां से। कटिंग प्लायर, ठीक है, क्या काम आता है, ठीक है, वायर स्ट्रिपर क्या काम आता है, ठीक है, और क्रिम्पिंग टूल का कार्य क्या है, तीनों के आंसर बता दीजिए, और ये चित्र देख के आपको बता दिया जाएगा। सभी प्यारे हैं और लगे रहो, इन तीनों के आंसर आने चाहिए। देख रहा हूं मैं, पानी पी लूं बस। हाँ।
वायर स्ट्रिपर क्रिपिंग लग्स दबाने के लिए अच्छा, वायर स्ट्रिपर वायर इंसुलेशन छीलने के लिए, अरे कटर बोलते हो ना जिसको आप, इंसुलेशन छीलने के लिए प्रयोग किया जाता है। कटिंग प्लायर काटने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, कटिंग प्लायर काटने के लिए, तार को काटने के लिए प्रयोग किया जाता है। बड़े वायर स्ट्रिपर इंसुलेशन और क्रिपिंग टूल लग्स वगैरह जो होते हैं, ठीक है, लग्स को क्या करने के लिए, दबाने के लिए। लग्स क्या होता है, लग्स का मतलब वहां पर इसको लग्स का एक दूसरा नाम होता है जिसको हम केबल की जूता भी कहते हैं, केबल शू के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, ये क्रिपिंग टूल है। क्या है, क्रिपिंग टूल है। ये लग्स को सेट करने में, उसको दबाने में लास्ट में, तो लग्स को हम क्या कहते हैं, केबल या वायर शूज भी कहते हैं, शू भी कहते हैं, ठीक है, याद रखना, ठीक है। तो कौन सा है ये, क्रिपिंग टूल है। लास्ट में चढ़ाते हैं ना आप, इस प्रकार का गोलिया सा होता है, ठीक है, ये तो लग्स हो गई, ये इसको दबाने के लिए लग्स थिम्बल या थिम्बल कह दे आपको, थिम्बल को दबाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका आंसर सही बता दो, कोई भी कैलकुलेशन करके बताना, ठीक है। ये पहले बात तो है क्या, माइक्रोमीटर है। पहले बात तो क्या है, माइक्रोमीटर है। क्या है, माइक्रोमीटर, ठीक है ना। और ये कम से कम इसका जो होता है व्यास वो इतना माप सकता है ये, ठीक है, <clears throat> मीटर माप सकता है, ठीक है, बढ़िया है। फोर ग्रेड स्टील से बना होता है। ये स्केल है, तो ये स्केल देखो, ये जीरो है, ये जीरो पॉइंट पाँच है, ये एक है, ये एक पॉइंट पाँच है, नीचे दिया हुआ है। ये क्या है, दो पॉइंट पाँच है, ये क्या है, तीन पॉइंट पाँच है, और ये क्या है, चार पॉइंट चार तो यहाँ पे है, तो यहाँ पर कितना है देखो, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, चार पॉइंट पाँच। तो हमें पता चल गया इसका व्यास, तार का व्यास जो है वो कितना यहाँ से मापा गया, तो चार पॉइंट पाँच तो है ही है, यानी 4.50 तो है ही है, लेकिन इसके साथ में ये जो डिस्क होती है इसका भी गिनना होता है जो घुमाने के लिए प्रयोग होती है। तो ये देखो पाँच के सीध में आया हुआ है, किसके सीध में है? पाँच के, जिसका मतलब होता है 0.01 मिनिमम जो वैल्यू है उसको किससे गुणा कर दो, पाँच से गुणा कर दो, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आएगी इसको पढ़ने के लिए, 0.05 आएगी। तो टोटल तार का व्यास जो हो जाएगा उसमें क्या करना है, बोलो जी ये जोड़ना है 0.05, तो टोटल इसका व्यास आएगा 4.55, ठीक है ना। कितना होता है, 0.01 एम एम तक ये मापता है ना। तो ये मिनिमम को हम किससे गुणा कर देते हैं, जो यहाँ दिखाएगा। यहाँ पर अगर 10 दिखाया होता तो हम क्या करते, 0.1 गुणा में 10 से गुणा करते, जिसकी वैल्यू आती 0.10, फिर इसको जोड़ देते, यानी ये और ये दोनों, ये तो 4 के बाद 4.5 है, 5 नहीं है, ये 4.5 है। अगर 5 होता तो दिखाया जाता, तो कितना हो जाएगा, 4.55 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 4.55 हो जाएगा। गुलशन कह रहा है गूगल से डाउनलोड करके <laughs> इमेज दिखा दिया करो। अरे तो आप, आप भी देख सकते हो, थोड़ी बहुत मेहनत आप भी तो कर सकते हो, ठीक है। कितनी इमेज दिखाई होगी, कोर्स जो करवाया है ना उसके अंदर इमेज से भरा पड़ा है। अब रोज इमेज इमेज कहाँ से दिखा दें, इतना तो वक्त वो नहीं होता है ना। फिर आधा घंटा ही क्लास ली जाएगी, आधा घंटा चालीस मिनट क्लास होगी डेली, कंटेंट कम हो जाएगा। क्लास मस्त चल रही है सर जी, मजा आ रहा है। अरे मजा आ रहा है, क्या बात है, पर लाइक नहीं बढ़ रहे, अब काफी देर से यहीं टिपके पड़े हैं, चिपके पड़े हैं। स्केल की लिस्ट अमाउंट या अकाउंट, ठीक है। वाहनों की बॉडी के सुधार सैलरी व्हीकल बॉडी, यानी तुम्हें व्हीकल बॉडी पे क्यों सोल्डरिंग करनी है, लेकिन क्वेश्चन फिर पूछ रहा है ये, ठीक है ना। वाहनों की बॉडी के सुधार के लिए हेतु सोल्डरिंग कौन सी विधि प्रयोग है? डीप सोल्डरिंग तो बिल्कुल नहीं है, पीसीबी और उत्पादन कार्य के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। सोल्डरिंग विथ फ्लेम आपने ये देखा भी होगा, सोल्डरिंग आयरन से भी नहीं की जाती है तो इलेक्ट्रिकल कार्य के लिए की जाती है, ठीक है ना। सोल्डरिंग गन से की जाती है क्या, ठीक है, सोल्डरिंग गन से ये भी नहीं की जाती, ठीक है। तो हम देखते हैं ना ज्वाला के साथ सोल्डरिंग करते हैं, गैस वेल्डिंग करते हैं वो ना, ठीक है। तो सोल्डरिंग विथ फ्लेम, ज्वाला के साथ क्या करना, सोल्डरिंग करना। ये बड़ी बड़ी आपकी चादरें जो होती है, ठीक है ना, सीट मेटल जो होती है उसको चिपकाने के लिए, तो बॉडी किससे बनी है, सीट मेटल से बनी है, तो उसके लिए हम गन ज्वाला सोल्डरिंग करते हैं।
ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है? गुथे हुए, गुथे हुए, गुथे हुए का मतलब होता है स्ट्रैंडेड। स्ट्रैंडेड जो होता है यानी एक दो तीन चार पांच छह, इनको क्या कर लिया आपने, पतले पतले कई चालक लिए और उनको क्या कर लिया, इकट्ठा कर लिया। एक ये चालक होता है, मान लो एक इकट्ठा तांबा ले लिया आपने एक ही चालक का, और एक ये पतले पतले चालक से इतना बड़ा व्यास बना लिया। अभी इसको आपस में क्या कर दिया, इस प्रकार से गूंथ दिया। जैसे आप नॉर्मल केबल प्रयोग करते हो, घरों के अंदर कॉपर वायर आती है, एक एक कोर वाली आती है, अनेक कोर वाली भी आती है, तो पतली पतली वो क्या होती है, जैसे इसके अंदर भी क्या लगा हुआ है, स्टैंडर्ड वायर लगा हुआ है, ये क्या है, फ्लेक्सिबल है, ठीक है ना, धारा के में फर्क नहीं पड़ेगा। क्या कॉस्ट लेस, कम कीमत नहीं, ऐसा नहीं है, मोर फ्लेक्सिबल होती है। ये क्या होती है, मोर फ्लेक्सिबल, यानी ज्यादा लचीली होती है। कल ही क्लास का क्वेश्चन था, ठीक है, साढ़े आठ नौ क्वेश्चन आए थे इस चैप्टर से, सात क्वेश्चन है शायद, ऐसे सात छह सात क्वेश्चन थे जो नॉर्मली रिपीट। सोलह एम्पियर केबल की धारा क्षमता क्या होगी यदि अधिक अतिरिक्त, ठीक है ना, कोर्स एक्सेस करंट सुरक्षा द्वारा संरक्षित किया जाता है, तो सोलह की क्या होगी बताइए। अतिरिक्त वाला क्या होता है, तो अतिरिक्त वाला हमें आठ एक से गुणा करना पड़ता है, ठीक है ना, क्या करना पड़ता है, आठ एक से गुणा करना पड़ता है, ठीक है। तो सोलह आठा कितने होते हैं भाई, अरे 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 एक सौ अट्ठाईस, तो बारह पॉइंट कुछ आ जाएगा, बारह पॉइंट कुछ आ जाएगा। तो आप आंसर अप्रोक्सीमेट क्या दे सकते हो, तेरह दे सकते हो, बारह पॉइंट नाइन फाइव, ठीक ठीक है, बी ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन आया कैसे, तो वो याद करना, चार क्वेश्चन थे आपके, ठीक है ना। ये शब्द है, इसका मतलब इसका जो मल्टीप्लायर होता है, इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, इससे करेंगे, यानी सोलह से कम होगी, सोलह से कम होगी ये तो पता है, लेकिन कितनी कम होगी, तो जीरो पॉइंट आठ यानी अस्सी परसेंट के करीब लगभग आपका मान आएगा, ठीक है, तेरह एम्पियर। बिजली की मात्रा, बिजली की मात्रा को हम कहते हैं भाई आवेश, क्या कहते हैं, आवेश या चार्ज कहते हैं। तो आवेश की इकाई एक तो क्या होती है, कुलाम होती है जी, क्या होती है, कुलाम होती है। एक होती है आपकी एम्पियर सेकंड होती है, एम्पियर सेकंड इसकी इकाई होती है, ठीक है ना। तो Q काफी जगह यूज होता है, एक Q बराबर CV होता है, आपको पता हो तो CV भी होता है, Q बराबर CV होता है, ठीक है। तो एम्पियर पर सेकंड, ठीक है ना। Volt second, volt per second, volt per second, ठीक है। और कुलाम, तो इसकी इकाई क्या होगी, कुलाम हो जाएगी। ये क्वेश्चन तो आपको इतने आसान लगने लगे होंगे भी, बिल्कुल ऐसे आ जाता है जैसे बोरियत सा महसूस करते हैं अपन, इतने आसान लगने लगे होंगे कि तो ये ये पढ़ाए हैं काफी। क्लास कैसी चल रही है, ठीक है, मजा आ रहा है क्या क्लास देखने में, स्वाद आ रहे हैं नहीं आ रहे ये बताइए। क्वेश्चन देखने में क्वेश्चन का लेवल तो है और जो बढ़िया है या है नहीं। आई टी एम्पियर सेकंड हो गया ना, आई टी का मतलब क्यू बराबर आई टी होता है, आई बराबर क्यू बटे टी होता है, आवेश पर कुलाम पर सेकंड। सोल्डरिंग की कौन सी विधि है, सबको पता है, आयरन, ठीक है ना। इस प्रयोग कहां पर किया जाता है, विद्युत या इलेक्ट्रिकल कार्य के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, विद्युत व विद्युत व इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स कार्य के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसकी बिट जो होती है वो तांबा की बनी होती है, किसकी बनी होती है, तांबा। और तांबा के बनाने का कारण है क्योंकि इसकी चालकता उच्च होती है, चालकता उच्च होती है, ठीक है ना। और उष्मा चालकता भी उच्च होती है इसकी, उष्मा चालकता उच्च होती है, ठीक है। इसको साफ करने के लिए रेग मार्ग या का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसको हम रेग मार्ग का इस्तेमाल करना चाहिए, या टिनिंग वगैरह प्रक्रिया से हम क्या करते हैं, इसको साफ करते हैं। इसके अंदर एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है जो किसका बना होता है, नाइक्रोम का बना होता है। क्या बना होता है, नाइक्रोम का बना होता है, ठीक है, नाइक्रोम का बना होता है। तो ये स्टैंड है जिसके अंदर डाला जाता है इसको, ये स्टैंड। तो सोल्डरिंग आयरन, सोल्डरिंग आयरन है ये। नो, नो, नो। ये क्वेश्चन अच्छा है, प्यारा क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन का आंसर आप पहली क्लास में ही मिल जाता है आपको, कहीं स्टार्ट करते हैं तो, ठीक है। एक होता है वोल्टेज, पता है क्या आपको, या एक होता है पोटेंशियल, पोटेंशियल, ठीक है, विभव। एक होता है पोटेंशियल डिफरेंस, विभवांतर। एक होता है ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। एक होता है टर्मिनल वोल्टेज, टर्मिनल वोल्टेज, ठीक है, टर्मिनल वोल्टेज। तो इनमें फर्क क्या होता है बताइए। इसने कहा है विद्युत वाहक बल ज्ञात करने हेतु किस सूत्र का प्रयोग किया जाता है। ईएमएफ को ज्ञात करना है तो कैसे करोगे, ठीक है। टर्मिनल वोल्टेज क्या होती है, मान लो ये आपकी बैटरी है, बैटरी से समझा देता हूं मैं, बैटरी है, बैटरी के अंदर यहां से लिया आपने और यहां पर लगा दिया आपने कोई प्रतिरोध, से जोड़ दिया इसको बैटरी से, ठीक है। जो बैटरी के अंदर है वो क्या है, ईएमएफ है।
ठीक है ना। और यहाँ पर आप जो मापते हो वो ईएमएफ नहीं दर्शाता, वो टर्मिनल वोल्टेज दर्शाता है। वो क्या दर्शाता है? टर्मिनल, यानी कुछ वोल्टेज ड्रॉप हो जाती है, ठीक है ना। जब लोड के साथ हम कनेक्ट करते हैं कुछ वोल्टेज ड्रॉप हो जाती है, तो ड्रॉप होने के बाद जो वोल्टेज बचती है, ठीक है ना, वोल्टेज ड्रॉप होने के बाद कुछ वोल्टेज बचती है, उसे हम टर्मिनल वोल्टेज कहते हैं। तो हमेशा याद रखना ईएमएफ जो होता है वो टर्मिनल वोल्टेज से ज्यादा होता है, ठीक है। टर्मिनल वोल्टेज से क्या होता है? ज्यादा होता है। यानी कितना ड्रॉप हुआ, कितना ड्रॉप हुआ और यहाँ पर वोल्टेज कितनी दर्शा रहा है, तो उस सूत्र से हम ईएमएफ ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर समझ में आई बात क्या या नहीं आई? ठीक है, तो क्या कर दें, इस वोल्टेज में इसकी वोल्टेज जो है, इसमें वोल्टेज जो ड्रॉप हुआ है यानी कम हुआ है उसको जोड़ दें। आपको एक बात ये भी पूछा जाता है, तो कई बार क्या होता है, टर्मिनल वोल्टेज क्या होती है, तो टर्मिनल वोल्टेज बराबर होती है ईएमएफ माइनस में माइनस वोल्टेज ड्रॉप कितना हुआ है, यानी I R का मतलब है वी बराबर I R होता है ना, वोल्टेज ड्रॉप है, ठीक है ना। अगर आपसे कहते हैं ईएमएफ क्या है, तो ईएमएफ उधर रह जाएगा, तो टर्मिनल वोल्टेज जो होती है उसके अंदर अगर हम जोड़ दें, क्या जोड़ दें, वोल्टेज ड्रॉप को जोड़ दें, ठीक है ना, इसको इधर ला के जोड़ देंगे तो ये ईएमएफ का सूत्र बन जाता है। सही है क्या? तो वोल्टेज ड्रॉप I R का मतलब होता है आई और आर resistance, इंटरनल resistance, क्योंकि बैटरी के कुछ अपने प्रतिरोध के कारण कुछ वोल्टेज क्या हो जाती है, वहां खपत हो जाती है। तो विभवांतर माइनस में ये तो नहीं है, तो टर्मिनल वोल्टेज ईएमएफ पोटेंशियल, ये देखो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है इसका, ठीक है ना, और उसके अंदर आपको जोड़ना है वोल्टेज पाथ, ठीक है, तो ये हो जाएगा, यहाँ पे दिखाया भी है, मापते सबको वोल्ट में ही है जी। सुनित राहुल भाई, What is the current rating factor for the close axis? देखो यहाँ पर थोड़ा अलग आया है, देखो क्लोज एक्सिस दोनों बता देता हूं मैं, ठीक है ना। क्लोज एक्सेस है, कोर्स एक्सेस, ठीक है, और एक होता है क्लोज एक्सेस, ठीक है। को इसके लिए क्या होता है, जीरो पॉइंट एक आठ होता है और इसके लिए होता है एक पॉइंट दो तीन, ठीक है। दोनों याद कर लेना, वो पूछे तो ये फार्मूला वो बार बार यूज कर रहे थे आप, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, क्लोज का एक पॉइंट दो तीन आ जाएगा। सी जिसका है वो सही है। आंसर दीजिए जल्दी जल्दी, कौन कहां से पधारा है। ठोस चालक के गुथे हुए चालक की तुलना में क्या हानि है? ठोस चालक कम लचीलापन, अभी क्वेश्चन आया था, क्या होता है, कम लचीलापन, ठीक है। ठोस का कम होता है, फ्लेक्सिबल का ज्यादा होता है। और ये चैनल चैनल खेलना बंद कर दो भैया, फायदे में रहोगे। एक जगह टिक के जी लगा के पढ़ लो। कौन सा है, पिस्टल सा है ना, गन सोल्डरिंग है, बोलो जी, बोलो लैंप सोल्डरिंग, गन सोल्डरिंग है। सिंपल आंसर है बिल्कुल भी, तो आराम से दे पाओगे। ये लो, सही चल रही है क्या? कोई तरीका तो सही है, कोई कोई फालतू बातें नहीं है, ओनली कंटेंट है ना, कोई सौदा बिकाऊ नहीं। सोल्डरिंग में ठंडे सोल्डरिंग दोष का क्या कारण है? सोल्डरिंग के ठंडे, ठीक है, what is the cause of cold solder defect, यानी ठंडे कोल्ड सोल्डर डिफेक्ट जो होता है, फॉल्ट होता है, उसका कारण बताइए। अत्यधिक गर्मी से होगा, क्या होगा, hot coldering, hot solder defect हो जाएगा। इनसफिशिएंट अपर्याप्त उष्मा, यानी जितनी उष्मा उसको चाहिए उससे कम है तो वो गर्म नहीं होगा, पिघलेगा नहीं, मेल्ट नहीं होगा, बस हो गई। क्या होता है यदि वोल्ट मीटर को एमीटर की तरह जोड़ा जाए? मेरे को दो क्वेश्चन के आंसर दे दो, मेरे को दो क्वेश्चन के आंसर दे दो। वोल्ट मीटर एमीटर की तरह जोड़ना है, ठीक है। चलो चार क्वेश्चन के आंसर देने हैं मेरे को, आप बता दो चार, मैं मान जाऊंगा आपको, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, ठीक है।
ठीक है, एमीटर को वोल्ट मीटर की तरह जोड़ दिया जाए तो क्या होगा? तो क्या होगा? वोल्ट मीटर को एमीटर की तरह जोड़ा जाए तो क्या होगा? ठीक है, और एमीटर को वोल्ट मीटर बनाने के लिए क्या किया जाता है? एमीटर को वोल्ट मीटर बनाने के लिए क्या किया जाता है? एमीटर को क्या बनाना है? वोल्ट मीटर बना दो आप, तो कैसे बनेगा? ठीक है, वोल्ट मीटर को एमीटर बना दो तो कैसे बनेगा? एमीटर बना दो तो कैसे बनेगा? ठीक है, ये क्वेश्चन का आंसर भी बता दो। एमीटर जो होता है उसका आर कितना होता है, ठीक है ना, वोल्ट मीटर जो होता है उसका प्रतिरोध कितना होता है? आदर्श का और बता देना, देखते हैं बस। राजकुमार कह रहे हैं फास्ट करा दो, डेढ़ घंटे में कितने क्वेश्चन हो गए भाई? पचास पे आ गए आप, और पचास के साथ कितने क्वेश्चन और करवाए होंगे? और बच्चे की जान लोगे क्या यार? मैं तो कुछ एक कोई इधर उधर की बातें ही नहीं करता, सिर्फ पढ़ाना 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 रहता है, ठीक है, कोई फालतू की बातें नहीं। फिर भी इतना मतलब क्वेश्चन आने कैसे बस। हाँ, क्वेश्चन के आंसर कैसे दोगे हमें पता है। अगर एमीटर को वोल्ट मीटर की तरह जोड़ दिया जाए तो आपको पता है समांतर के अंदर जोड़ेंगे लोड का प्रतिरोध ज्यादा होगा और एमीटर का प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है। और जैसे ही एमीटर का प्रतिरोध कम होगा तो धारा किधर बहेगी, सारी की सारी धारा किधर बहना शुरू कर देगी, एमीटर की तरफ बहना शुरू कर देगी, लोड के अंदर जाएगी नहीं, एमीटर फूंक जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब आंसर आएगा एमीटर वोल्ट मीटर की तरह तरह जोड़ दोगे तो जल जाएगा, वोल्ट मीटर एमीटर की तरह जोड़ दोगे तो क्या होगा, तो क्या होगा, क्योंकि वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या होता है, उच्च होता है, और उच्च प्रतिरोध अगर सीरीज में जोड़ दिया, एमीटर सीरीज में जोड़ा होता है, सीरीज में जोड़ दिया तो लाइन का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, करंट आगे कम जाएगी, करंट क्या जाएगी आगे, कम जाएगी, ठीक है, तो वो क्या दे पाएगा, ठीक है, तो वो कम पाठ्यांक देगा, क्या देगा, जलेगा नहीं क्योंकि प्रतिरोध क्या इसका उच्च है, तो कम पाठ्यांक देगा, ठीक है, क्योंकि प्रतिरोध उच्च होने के कारण सीरीज में जोड़ा गया इसको, ठीक है। एमीटर को वोल्ट मीटर बनाना है तो हमें प्रतिरोध बढ़ाना पड़ेगा, एमीटर को वोल्ट मीटर बनाना है तो हमें प्रतिरोध बढ़ाना, और प्रतिरोध बढ़ता कैसे है, तो प्रतिरोध बढ़ता है सीरीज में लगाने से। तो आप मल्टीप्लायर यानी एमीटर के सीरीज में प्रतिरोध लगाकर, एमीटर के सीरीज में हम क्या है प्रतिरोध लगाकर, ठीक है, वोल्ट मीटर को एमीटर बनाना है तो वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कम होता है। अगर हम समांतर क्रम में कोई प्रतिरोध लगा दें तो प्रतिरोध क्या हो जाता है, टोटल प्रतिरोध कम हो जाता है। तो आप कहो जी वोल्ट मीटर के समांतर में प्रतिरोध लगाकर एमीटर बनाया जा सकता है, समांतर में, ठीक है ना। गैल्वेनोमीटर जो होता है उससे एमीटर कैसे बनाया जाता है, वोल्ट मीटर कैसे बनाया जाता है, उसका आंसर भी दे दो। एमीटर का क्या होता है, निम्न प्रतिरोध होता है, आदर्श का जीरो होता है, और वोल्ट मीटर का क्या होता है, उच्च प्रतिरोध होता है। आया समझ में क्या? ठीक है, ठीक है, तो ये सारे सारे हो जाएंगे, समझ में आ गया होगा, ना आया तो एक बार दोबारा देख लेना पीछे बैक करके। तो कम पाठ्यांक देगा, ठीक है ना। और मीटर जलता कब है, जब एमीटर को वोल्ट मीटर की तरह लगाते हैं, क्योंकि कम प्रतिरोध होने के कारण धारा वहां से वहन करेगी और कोयल क्या हो जाएगी, फूंक जाएगी। अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या उदाहरण है, बताइए बताइए। ये देखो ये दिया हुआ है कोर एक्सिस, और हमने पहले भी पढ़ा था ये शब्द जो है बार बार यूज होगा, तो कोर एक्सिस, कोर्स एक्सिस, ये शब्द थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसके लिए हम रिवाइबल फ्यूज यूज करते हैं। क्या करते हैं, रिवाइबल, वायरेबल, वायरेबल फ्यूज का यूज करते हैं, यानी किटकेट फ्यूज इसको कहा जाता है, किटकेट फ्यूज। इसका धातु जो होता है बाहर का पोर्सलिन का बना होता है, और इसका पावर, इसका जो फ्यूजिंग फैक्टर बताया नहीं आपने, बताइए, ठीक है। और 0.81 गुणा इसका होता है, ठीक है। आपको क्लोज एक्सिस कह दे, क्लोज एक्सिस कह दे, ठीक है, तब आपका आंसर आएगा एच आर सी या कार्टिलेज फ्यूज। क्या आएगा, कार्टिलेज फ्यूज, ठीक है। और जिसका जो होता है वो क्या होता है, एच आर सी का मेरे को फ्यूजिंग फैक्टर बता दीजिए, एफ एफ क्या होता है, ठीक है। और इसका जो मल्टीप्लायर होता है वो क्या होता है, जी एक पॉइंट दो तीन होता है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा। इसके अंदर ये शब्द दिया हुआ है, अधिक अतिरिक्त धारा के लिए रिवाइवल फ्यूज, सी हो जाएगा या डी है, डी है क्या योग्य इकाई, एक पॉइंट चार टू एक पॉइंट सात तक H R C, H R C याद ना रहे तो ऐसे याद कर लो, एच, ठीक है ना, ऐसे ही बनाते हैं ना तो बिंदी लगा दो एच आर सी, और उसका क्या होता है एक पॉइंट चार एक, ठीक है ना, कॉर्टिलेज का एक पॉइंट चार पांच।
मल्टीप्लायर फैक्टर होता है वो, है ना, सात एच आर सी एक पॉइंट एक, ठीक है। तो इसका जो होता है वो रिवाइवल फ्यूज का फ्यूजिंग फैक्टर कितना होता है, एक पॉइंट चार होता है। एच आर सी का कितना होता है, एक पॉइंट एक होता है, बस हो जाएगा। गामा आला जाट राम राम भाई, तानवी ढिल्लो, सुनील कुमार, गोविंद कुमार, खालिद, गुलशन, दिव्या, नरेश, राहुल, सोनी, खालिद, सब पधारे हैं। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट देने के लिए और कंटेंट को पसंद करने के लिए, ठीक है। विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर उपयोग होता है, कौन सा होता है भैया विस्तार लाइन, यानी इसने कहा conductor use the distribution line. देख लो ये कम पढ़ा करो, कभी इंग्लिश में आ जाए डिस्ट्रीब्यूशन लाइन, विस्तार, आप सोचेंगे विस्तार हो रहा है, ठीक है ना, तब दिक्कत आ जाती है। बियर नहीं होता, बार्ड बोलते हैं ना आप, ठीक है। बेर, बेड का मतलब होता है बिना इंसुलेशन का नंगा तार, तो हम क्या करते हैं, नंगा तार यूज करते हैं। तो हम विस्तार डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में किसका यूज करते हैं, नंगे तार का यूज करते हैं ना, ठीक है ना। मेरे को बता दो ए सी एस आर की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है ना। यही तार यूज होता है ज्यादातर, कौन सा तार होता है, ये यूज होता है, ठीक है ना। बस बार किससे बने होते हैं, इससे एक याद आ गया, बस बार किससे बने होते हैं, एक बताओगे सामान्यतः किसके बने होते हैं, ठीक है, और अच्छे कौन से होते हैं। बेयर कंडक्टर होता है, नंगा तार बोलते हैं इसको, नंगा तार। नंगा तार का मतलब जिसपे इंसुलेशन नहीं होता। हम जो यूज करते हैं इंसुलेशन की समस्या बहुत बड़ी आती है, तो क्या करते हैं वायु प्रकार का इंसुलेशन इसके बीच में होता है हमारे, तो इसको बेर बोलते हैं, बेर नंगा तार, ठीक है। एल्यूमिनियम कंडक्टर। तानवी कह रही है को नहीं बताऊं, ठीक ना बताओ भाई, ना बताओ, कोई दिक्कत नहीं है।
एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स, ये तो याद ही हो गया आपको ना। सामान्यतः एल्यूमिनियम का बना होता है, ठीक है ना। और वैसे किसका होता है बना? अच्छा सबसे कॉपर का होता है। किसका होता है? कॉपर का होता है, ठीक है ना। क्योंकि एल्यूमिनियम बस बार उसी का यूज करते हैं जिसका हम कंडक्टर यूज करते हैं। क्वेश्चन आया हुआ है, अगर एल्यूमिनियम के तार हैं, ठीक है ना, तो उन पर बस बार किसका प्रयोग किया जाता है? तो बस बार एल्यूमिनियम का ही प्रयोग किया जाता है, क्योंकि एक सस्ती धातु है, ठीक है ना, एक सस्ती है, हल्का भी एल्यूमिनियम से, चालकता थोड़ी बहुत कम होती है लेकिन अच्छी है, हल्की है, सस्ती है, भारत में अच्छी पाई जाती है। कॉपर एक महंगा होता है, चोरी वोरी होने का डर भी बहुत ज्यादा रहता है, एल्यूमिनियम इतना महंगा भी नहीं है। तो करके हम क्या करते हैं, कॉप एल्यूमिनियम की तार का यूज करते हैं ताकि खंभों पर बहुत ज्यादा वजन भी ना आए, तम पोल वगैरह पर, ठीक है। तो कॉपर के बने होते हैं। एस सी एस आपके घर के बाहर लगी होगी वो ए सी एस आर है, ठीक है। तो आज का ज्ञान यहीं समाप्त होता है, ठीक है। और ये तो हो गया। इलेक्ट्रिकल थ्योरी के नोट्स चाहिए तो इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हो। बाकी सेशन कैसा रहा ये बता सकते हो आप आज कमेंट के अंदर, सेशन कैसा रहा ये बता सकते हो, कैसा सेशन रहा और कुछ फायदा हुआ। पर्सनल बातें मत पूछा करो यार कमेंट के अंदर, क्योंकि बाद में जब बच्चे देखते हैं इस वीडियो को, क्योंकि आप जितने देख रहे हो उससे काफ़ी ज़्यादा बच्चे हैं बाद में देखते हैं, तो उसके अंदर फिर इस कमेंट का कोई मतलब नहीं बनता। तो पर्सनल हो गया, कोई ऐप से संबंधित हो गया, कोई और हो गया, तो ये कमेंट करते हो तो ये वीडियो फिर ना कचरा हो जाती है, बाद में नहीं देखी जा सकती। बहुत बढ़िया था जी, ठीक है, नाइस सेशन, एल्यूमिनियम कॉपर बढ़िया गुरुजी, लेकिन मैं थोड़ा लेट आया हूँ। पूरी क्लास देखना भाई, लेट आए हो तो, या आप कहीं से भी कैसे भी पढ़ो। लव यू भाई नरेश, ओनली फोकस पढ़ाई पे, नाइस नाइस। पवन रोहिला टॉपिक लिख देंगे भाई, बाद में लिखेंगे, सारे टॉपिक के नाम लिख देंगे, रुक जाओ एक दो दिन में टाइम लग के। बहुत इंटेलिजेंट है इस क्लास में, वो तो आपकी मेहनत है भाई, जितनी मेहनत करते हो, बढ़िया से कमेंट करते हो, मैसेज करते हो, पढ़ते हो। अब तो क्लास एंड हो गया।
निशान मोर में बाद में देखते हैं, युद्धपाल जांगड़ा नाइस सर, बाद में भी देखते हैं तो एक बार आप लाइक और कमेंट जरूर किया करें, कमेंट और कमेंट करके बताया करें, कम से कम आपको पता चले, ठीक है ना। कमेंट करके नाइस है या कैसा है, जो सारी चीज़ें आप बताया करें, ठीक है। सुपर सेशन, धन्यवाद भाई, धन्यवाद सभी का, बहुत प्यार देने के लिए, सपोर्ट देने के लिए, लाइक कमेंट शेयर करने के लिए। बारह टू पंद्रह नंबर सर क्लास बहुत अच्छी है, मेरी तबीयत ख़राब है। तबीयत ख़राब है तो टेबलेट वगैरह मेडिसिन वगैरह लीजिए और आराम कीजिए। विजय आप जैसे हैं सर, कमेंट आप ओनली ऑनर शो रखो। नहीं नहीं ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि फिर आप मज़ा नहीं आएगा, फिर भाग जाओगे आप, क्योंकि कुछ अलग-अलग तरीके के स्टूडेंट होते हैं और हमें को कुछ दिखेंगे आपको दिखेगा नहीं, फिर कमेंट करने का फ़ायदा ही क्या है, बहस नहीं कर पाओगे ना एक दूसरे से। नाइस, रेगुलर रहो, बहुत कुछ आने लग जाएगा ऑटोमेटिक, रेगुलरिटी बहुत कुछ सिखा देती है ऑटोमेटिक, बस ठीक है। तो बस इतना ही है, एक बज गया है भाई, ठीक है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद पधारने के लिए, बहुत सपोर्ट करने के लिए, और इसी तरीके से प्यार बनाए रखिएगा, लाइक कमेंट में कमी आने नहीं दीजिएगा। बाकी आपकी जो भी है दिल से आपको धन्यवाद, ठीक है। आज के लिए फिर इतना ही है। जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। भगवान आपका भला करे और जल्द से जल्द आपको एक प्यारी सी नौकरी दो, आपके फ्यूचर खुशहाल हो, आपका जीवन बहुत बढ़िया हो, आपका आने वाला जो यात्रा है जीवन के वो बहुत मंगलमय हो, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद जय भारत।